हाँ भाई, तो अब ये देखते हैं कि यार अभी तक हम लोगों ने क्या किया था, अभी तक का क्या गया, अभी तक का क्या ज्ञान है जो हमने अर्जित किया है। सो, हमने ये देखा था कि अगर कोई कंटिन्यूस फंक्शन है एक इंटरवल में ए से बी में, अगर वो कंटिन्यूस है, हमें नहीं मतलब ए और बी के इर्द गिर्द क्या हालचाल है, ए से बी में कंटिन्यूस होना चाहिए, पहली बात। ऐसे फंक्शन की बात हो रही है, जो डिसकंटिन्यूस होगा उस पर भी बात करेंगे, वो इसी का ही एक्सटेंशन, एक्सटेंशन होगा बेसिकली, ठीक है। एनीवेज, तो अगर, अगर एक कंटिन्यूस फंक्शन है और हमें उसके नीचे का एरिया निकालना है रेड कलर का, तो वो हम कैसे निकालते हैं, ये एरिया किससे दिया जाता है, वही मैंने पूरे प्रीवियस लेक्चर में जो है समझाया था, ठीक है। तो अब जल्दी से बता दो कि क्या आया था वो, ठीक है। वैसे आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी थोड़ा बहुत शायद आपको अपने आप ही याद हो गया होगा। तो वो जो एरिया है वो हम कैसे निकालते हैं, अगर हम लोअर sum निकाल लें और अपर sum निकाल लें, लोअर sum और अपर sum किस चीज़ का, sum ऑफ रेक्टेंगल्स, राइट। और इसमें जो डिवीजन हमने लिए हैं उसको अगर हमने एन बोला है तो एन टेंड्स टू हम इन्फिनिटी बोल दें, फिर चाहे वो लोअर के लिए हो चाहे अपर के लिए हो, तो वही हमारा एरिया के बराबर हो जाएगा। पहली बात तो ये हो गई, ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, अब ये बता दो यार ये ए लोअर और एक्चुअली है क्या ए लोअर, ठीक है। तो ये ए लोअर और ए हाई हायर जो है, ये दोनों चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आपका फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, ठीक है ना। तो अब पहले हम यहाँ लिख देते हैं, क्योंकि मैं समरी टाइप की बना रहा हूँ जो हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था। अगर कंटिन्यूस है और इंक्रीजिंग है, ठीक है, यानी कि इस टाइप की चीज़ बन रही है, तो इस पर्टिकुलर सिनेरियो में हमारा जो एरिया अंडर द कर्व जो होगा, ठीक है, वो हम कैसे कैसे दे सकते हैं, पहले तो ये बता दिया जाए। एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, यहाँ पे एक सिग्मा का साइन आएगा, फिर यहाँ पे भी लिख देते हैं limit n tends to infinity sigma, ठीक है। एच की जगह पे मैं सीधे लिख देता हूँ b minus a by n, इधर भी लिख देते हैं b minus a by n, ठीक है। और यहाँ आ जाएगा आर इक्वल्स टू वन से लेकर के एन तक, इधर भी आ जाएगा आर इक्वल्स टू वन से लेकर के एन तक, ठीक है। अब बताओ अंदर क्या आएगा, मेन तो वो है ए प्लस, एक तो था आर एच, एच यानी कि b minus a by n, एक तो ये हो गया, और दूसरा क्या था, दूसरा था a plus r minus one into b minus a by n, ठीक है ना, ठीक है। तो यही आपका एरिया बनेगा। अब किसी में तो ये जो इतना वाला जो पोर्शन है, limit को हटा करके ये जो चीज़ लिखी हुई है, इसमें से एक लोअर sum है और एक अपर sum है, ठीक है ना, ठीक है। So that's the main game, that's the main game, okay. So ये हम लोगों ने यहाँ तक अब तक यही पढ़ा था। अच्छा, इंक्रीजिंग फंक्शन में लोअर वाला कौन सा होता है, इंक्रीजिंग फंक्शन में बात हो रही है, uh, तो जो हमारा लोअर sum होगा, लोअर sum uh, वो ये वाला हो जाएगा और अपर ये हो जाएगा, ठीक है। और जो अपर अपर कह रहा हूँ, जो डिक्रीजिंग फंक्शन में क्या होगा, अगर कुछ लोग भूल गए, रुक जाओ मैं पहले एक बार फटाफट से दिखा दे रहा हूँ। तो देखो जो लोअर sum होगा वो इस टाइप से जा रहा होगा, राइट। मान लिया अगर तेरा ये ए है और ये हमारा, एक मिनट मैं इसको ए बोल देता हूँ, ठीक है, ये ए है क्योंकि यहीं से शुरुआत होगी, ठीक है। अगर ऐसा वाला फंक्शन बन रहा है तो हाइट की जो शुरुआत है वो एफ ए से हो रही है, next is f a plus h, ठीक है, और फिर जो आखिरी वाला बंदा होगा उसमें ए प्लस एन एच नहीं आ पाएगा, ठीक है ना। सो, जो हमारा लोअर sum होगा वो तो ये वाला हो गया और अपर sum हमारा ये हो जाएगा अगर इंक्रीजिंग है। अगर यहीं पे डिक्रीजिंग फंक्शन बन जाएगा तो ठीक इसका रिवर्स हो जाता है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। अच्छा, एक तो ये वाली बात हो गई। दूसरी बात, एक इनइक्वालिटी है जो हमेशा सच है और वो ये है कि जो एक्चुअल एरिया है, ठीक है, वो हमेशा किसके बीच में होगा, sum of rectangle of lower sum, ठीक है, and sum of rectangles in upper sum, ठीक है ना। ये बात तो हमेशा ही सही है, चाहे इंक्रीजिंग फंक्शन हो चाहे डिक्रीजिंग फंक्शन हो, पर इनका जो एक्सप्रेशन होगा वो वेरी करेगा। अब वो मैं लिख नहीं रहा हूँ बार बार, पर वो एक्सप्रेशन यहाँ पर वेरी करेगा कि लोअर sum का एक्सप्रेशन क्या है और अपर sum का क्या है, ठीक है। जैसे जो हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन जो मैंने अभी बोला था उसमें ये लोअर था और ये अपर था, पर जो आपका डिक्रीजिंग फंक्शन होगा उसमें ठीक इसका रिवर्स हो जाएगा। तो इस इनइक्वालिटी में यहाँ पर क्या आएगा, सिग्मा वाला टर्म, यहाँ पर भी आएगा सिग्मा वाला टर्म, ये जो ए रियल है यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा limit वाला टर्म, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, इसको मैं दोबारा नहीं समझा रहा हूँ, ठीक है। तो कभी भी अगर तुम्हें मैं, मैं बोल दूँ इसका एरिया बताओ तो तुम क्या करोगे, तुम सीधे सीधे कोई भी limit निकाल देना, किसी भी एक की, अपर की या लोअर की, ठीक है। मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ ये सब, ठीक है। तो इतनी बात हम लोगों ने कर ली थी, ठीक है। अब जब ये बात लेबनीज तक पहुंची, ठीक है, लेबनीज भाई साहब जो है ना, उनका थोड़ा विजुअलाइजेशन, जो विजुअलाइजेशन करने का तरीका है वो अलग है, ठीक है। और उनका सबसे जो उनका नाम हुआ था वो हुआ था नोटेशन किंग के नाम पे, कि नोटेशन बहुत प्यारी प्यारी बताते थे। जैसे कि हम लोगों ने जब डिफरेंशिएशन पढ़ा था, derivative जो हम लोगों ने निकालना सीखा था, ठीक है, तो derivative को वैसे कैसे बोला गया था, limit h tends to zero f के अंदर x plus h minus f x divided by h, ठीक है। लेकिन जो हमारा जो लेबनीज की डेफिनेशन थी उसके हिसाब से हम इसको सीधे क्या बोलते थे, d y by d x. अभी d y by d x से अपने आप ही बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई। हालांकि गलत लोग इसको गलत समझ बैठते हैं, लोगों को लगता है कि कोई भी ऐसा इंटरवल होगा यहाँ पे हम ये dx ले लेंगे और फिर बोलेंगे इस dx के अंदर कितना dy का चेंज आ रहा है। हालांकि ये गलत है क्योंकि आप इन्फिनाइटेसिमल्स के अंदर घुस रहे हैं, ठीक है। तो हमने इसको समझाया था कि dy by dx बस एक नोटेशन है, कोई सच में रेशियो नहीं है ये, ये सब चीज़ें हम बात कर चुके हैं ऑलरेडी। एनीवेज, तो उन्होंने एक अच्छी नोटेशन दी थी। यहाँ पर भी हम उन्हीं से एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो उन्होंने क्या दिया ना इस बार, उन्होंने ये बोला कि आ, हम एक जैसे यहाँ पर तुम अल्टीमेटली क्या कर रहे हो, तुम sum निकाल रहे हो रेक्टेंगल्स का, है ना, और उससे तुम अपना एरिया बता रहे हो, राइट। जहाँ पे तुमने बोल दिया कि यार आपका एन टेंड्स टू इन्फिनिटी। तो उन्होंने बोला कि अगर कोई भी फंक्शन एफ एक्स है तो उसके लिए अगर हमें एरिया बताना है तो हम ऐसे शो करेंगे। एक बड़ा सा उन्होंने एस बनाया, ठीक है, और अगर आप बता रहे हो मान लो ए से लेकर के बी तक, तो एस के नीचे ए लिख दो और इसके ऊपर बी लिख दो और यहाँ पर फंक्शन का नाम लिख दो, तो इससे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे हमने जो प्रीवियस क्लास में जो हमारा वो लिया था एग्जाम्पल, ये वाला मैंने कराया था प्रीवियस लेक्चर के अंदर, ठीक है ना, y equals to x square के ऊपर। तो बताओ इस, इस नोटेशन के हिसाब से आप इसको कैसे लिखोगे, आप लिखोगे एक बड़ा सा एस बनाओगे और ये वाला जो था ये कहाँ से कहाँ तक था, जीरो से लेकर के फाइव तक मैंने किया था इसको, राइट। तो नीचे लिख दो जीरो, ऊपर लिख दो फाइव, ठीक है, और फंक्शन का नाम लिख दो एक्स का square, that's it. और ये जो है इसका आंसर क्या आया था, इसका आंसर आया था, अ, फाइव क्यूब बाय थ्री, यानी कि one twenty five by three. तो अगर मेरे सामने ये चीज़ लिखी हुई है तो इसको देखते ही मैं क्या लिख दूंगा, इसको देखते ही मैं क्या बना दूंगा कि अच्छा अगर ये मेरा, अ, एक्स स्क्वायर का ग्राफ है, ये ज़ीरो है, ये फाइव है, ठीक है ना, तो, अ, ये जो एरिया है येलो कलर से, ये है one twenty five by three square units. तो ये इतना कॉम्पैक्ट में उन्होंने ये लिख दिया, मतलब limit फॉर्मेट में ना लिख करके ऐसे उन्होंने एक नोटेशन टाइप की बना दी, ठीक है। अब हुआ क्या ना, उन्होंने तो ये नोटेशन बनाई थी, पर हुआ क्या कि, अ, जब उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस होती थी उस टाइम पे जो चीज़ों को प्रिंट करती थी, तो जो प्रिंटिंग प्रेस वाले भैया थे जिन्होंने जिस पे जो लेबनीज जो थे, जैसे ऑब्वियसली पुराने टाइम में लोग अपनी बुक्स लिखते थे ना, तो लेबनीज ने अपनी बुक भेजी, ठीक है, कि ये नोटेशन हम जारी कर रहे हैं आज से। तो जो प्रिंटिंग वाले भैया थे उनके पास इतना बड़ा एस था ही नहीं, पर उनके पास एक इस टाइप का एफ था, एफ होता है ना, एफ, अरे F A B C D E F G, F होता है ना, तो एफ था उनके पास बड़ा वाला। तो उन्होंने बोला यार ये एस और एफ काफ़ी सेम से लग रहे हैं, अगर इस झंडे को हटा दिया जाए तो उन्होंने उसमें से एक टुकड़ा हटा, हटा दिया, उस एफ में से ये एक छोटा सा टुकड़ा जो होता है एफ का वो हटा दिया और ऐसा बना दिया। उन्होंने बोला ये और ये काफ़ी हद तक सेम सही है, मतलब क्या है, एस होता है, एस को थोड़ा सा उन्होंने फ्लैटन कर दिया, दैट्स इट, ठीक है। तो जो हमारे जो ऑफिशियल जो पेपर हुए उसमें कभी भी ये एस आ ही नहीं पाया, उसमें हमेशा से ये नोटेशन ऐसे बन गई थी इस टाइप से, एफ एक्स, और ये ले-, बड़ा सा लेटा हुआ सा, अ, लेटा हुआ तो नहीं कहेंगे, मतलब, अ, फैला हुआ सा एस बन गया, और यहाँ नीचे ए आ गया और यहाँ पे ऊपर बी आ गया। So this was the original notation by Leibniz, ठीक है। पता है आपको न्यूटन सर ने क्या आपकी नोटेशन दी थी? उनकी नोटेशन इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि उन्होंने, अ, इंटरवल का ध्यान नहीं रखा। उन्होंने जब उन्होंने इस चीज़ को उन्होंने डिस्कवर किया था ना, अ, इस तरीके को एरिया निकालने का, तो उन्होंने जैसे अगर वो शायद उन्होंने, मुझे याद भी नहीं आ रहा सही से उन्होंने क्या दिया था, उन्होंने शायद ये दिया था कि एक्स स्क्वायर था और उसके ऊपर उन्होंने डिब्बा बना दिया था ऐसे करके, बस बस ये डिब्बा, और इस डिब्बे का आंसर आ जाएगा one twenty five by three, और इस डिब्बे के ऊपर शायद डॉट लगी हुई थी या क्या था, कुछ इस टाइप से कुछ था उनका। तो ये इसमें तो बहुत दिक्कत हो गई क्योंकि जो प्रिंटिंग प्रेस वाले थे वो डिब्बा कहाँ से प्रेस मतलब वो करेंगे। और एक और बहुत बड़ी दिक्कत थी, वो ये नहीं सोच पाए कि हमें एक बहुत बढ़िया, मतलब वो ऐसे लिखते थे एक्स स्क्वायर का डिब्बा equals to one twenty five by three, जहाँ पर जो लोअर limit है वो कितनी है, वो आपकी, अ, मान लो जीरो है, और अपर limit जो है वो फाइव है। पर इसके रिस्पेक्ट में ये जो चीज़ दे रखी है इसके हिसाब से मेरे हिसाब से ये वाली नोटेशन ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसमें आप कितने कन्वीनियंट लिख देते हो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर जीरो से फाइव तक, और इसका आंसर कितना आ जाएगा one twenty five by three, ठीक है ना, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ ना, आगे जाके और उससे पहले ऐसे देखा गया कि ये है क्या, ये सम ऑफ रेक्टेंगल्स जो हैं ये एक्चुअली हम क्या कर रहे हैं, हम चीज़ों को इंटीग्रेट कर रहे हैं। इंटीग्रेट का मतलब क्या होता है, चीज़ों को साथ में ले आना, यूनिटी, यूनिटी जिसको कहा जाता है कि साथ में लेकर चलो, इंटीग्रेट कर दो चीज़ों को, मिला दो चीज़ों को। तो बहुत सारे रेक्टेंगल्स हैं और उसको आप मिला रहे हो, तो आप चीज़ों को इंटीग्रेट कर रहे हो। तो वहां से इस लेटे हुए एस का sum से हटा करके इसका नाम रख दिया गया integral. समझ रहे हो बात को? तो ऐसे बोलने लग गए integral ऑफ एक्स का स्क्वायर, तो वहां से पहली बार आ गया यहाँ पर ऐसे करके ये आपकी पहली बार लोगों ने मैथमेटिशियंस ने यहाँ तक हम लोग पहुंचे थे, ठीक है। तो ऑफिशियली, अ, काफ़ी जगहों पे ये एक नोटेशन की तरह बना दिया गया कि अगर ऐसे दिया हुआ है, अ, ऐसे integral का साइन, इसको हम बोलेंगे integral, का साइन, ठीक है ना, integral का साइन है ये, ठीक है। तो इसके नीचे जो आप लिखोगे वो होगी लोअर limit, क्या बोलेंगे हम इसको, इसको ये तो हो गया, हो गया आपका integral का साइन, इसको हम बोलते हैं लोअर limit, ठीक है। ये limit वो वाला limit नहीं है जो हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं limit, कहीं तो limit n tends to infinity ये सब समझ रहे हो ना, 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 इस limit का कोई लेना देना नहीं है इस वाली limit से, ठीक है ना। ये तो लोअर limit मतलब कि जैसे हम सिग्मा में नहीं लगाते हैं, सिग्मा बोलते हैं ना, ये बोलते हैं sigma r equals to one से लेकर के पाँच तक, तो ये लोअर limit होती है, ये अपर limit होती है कि कहाँ से कहाँ तक आप प्लस कर रहे हो। ऐसे ही यहाँ पे क्या, कहाँ से कहाँ तक आप एरिया निकालना चाहते हो, कि यहाँ पर हमने एक बीच में ये आपने, आप, आपने अपना फंक्शन बता दिया कि ये मेरा फंक्शन है, ठीक है ना, ये मान लो वाई एक्सिस है, ये मेरी एक्स एक्सिस है, और मैं इसको ए से लेकर के बी तक इंटीग्रेट करना चाहता हूँ। ऑब्वियसली ये क्या हो गया, ये हो गया अपर limit, ठीक है ना। तो अगर तुम्हारा मान लो ये ए है और ये तुम्हारा बी है, तो ए से लेकर के बी तक मुझे ये पूरा एरिया जो है वो मेरे को जानना है, ठीक है। तो उसकी नोटेशन उन्होंने बना दी। आइडिया तो बहुत पुराना है ये कि आपको ये सम ऑफ रेक्टेंगल से हम कर रहे हैं, ये बहुत लोगों ने दिया है पहले, ऐसा नहीं कि न्यूटन या लेबनीज ने दिया है, ठीक है। हालांकि शायद लेबनीज ने इसको फिर से डिस्कवर किया था या क्या किया था, फिलहाल उन्होंने ओरिजिनली ये दिया था, ठीक है। तो यहाँ से नोटेशन बन गई थी, और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलेंगे area under the curve, under the curve ही बोल देते हैं, चलो, under the curve f x from x equals to a to b, simple. ऐसे इसको ओरिजिनली ऐसे रखा गया था, ठीक है। कुछ लोग शायद कंफ्यूज हो रहे होंगे, कुछ लोगों को लग रहा होगा यहाँ पर कुछ छोटा सा डी एक्स एक्स होना चाहिए, भाड़ में जाए सब कुछ। अभी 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 रुक जाओ बस, अभी ये सब चीज़ें आएंगी, ठीक है, अभी रुक जाओ, अभी स्टोरी सुन, अभी स्टोरी चल रही है यार, चीज़ों का इन्वेंशन हो रहा है, अभी आप बीच में डिस्टर्बेंस ना करें। कुछ लोग फिजिक्स पढ़ करके आकर के यहाँ पे कुछ अपनी नौटंकियाँ पहनने आए हुए हैं, लोगों ने फिजिक्स में पहले से integral पढ़ रखा है, उनको लग रहा है मैं गलत पढ़ा रहा हूँ कि यहाँ पे मैंने dx नहीं लगा रखा है, ठीक है, अभी उनको झटका लगने वाला है। हालांकि मैं भी dx लगाऊंगा बाद में हर क्वेश्चन के अंदर, टेंशन मत लो, मैं इतना भी वो नहीं हूँ क्रांतिकारी टाइप्स, क्योंकि उसका फ़ायदा है, पर रुक जाओ अभी, ठीक है, स्टोरी चल रही है, ठीक है। हाँ, तो वापस आते हैं स्टोरी पे। तो मैथमेटिशियंस ने क्या किया था, पहले तो उन्होंने limit का ये बनाया था, ये तो हज़ारों साल पुरानी बात हो गई, ये जो फॉर्मूले जो हम लोगों ने limit के लगाए हैं, ये जो कंसेप्ट है ये बहुत पुराना है, ठीक है। इस कंसेप्ट का जो फॉर्मुलेशन है इस तरीके से कि हम रखेंगे, इसको बनाया गया था कुछ आपका 1600 या 1700 के आसपास, जब न्यूटन और लेबनीज का जन्म हुआ था उस टाइम पे, उसी के आसपास ये सब चीज़ें चल रही थी। तो फाइनली मैं इसको क्या बोलूँगा, अगर मेरी भाषा में बोला जाए तो मैं तो इसको ऐसे बोलूँगा कि ये जो मेरा फंक्शन एफ एक्स है, इसमें अगर ए से बी तक दे रखा है तो ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा इसके एक limit के, limit n tends to infinity, लिख दो फटाफट से, क्या आएगा, b minus a by n, ठीक है ना, कोई भी एक यूज़ कर लो, sigma r equals to one से लेकर के एन तक जाएगा, फंक्शन के अंदर क्या आएगा, a plus r h use कर लेते हैं, r b minus a by n, ठीक है। सो ये जो लंबी सी limit है वो बराबर है इसके, ठीक है, तो कोई बड़ी बात तो है नहीं इसमें भाई, कोई कहेगा इसमें क्या नई बात कर दी यार तुमने, हम इस, इसको अभी आपने इसको हटा करके आपने यहाँ क्या लिखा था, एरिया लिखा था, है ना। अब आपने बस ये ए आर की जगह पे एक सिंबल बना दिया, इसमें क्या बड़ी बात है। मैंने कहा हाँ ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं, कुछ नहीं है, कोई प्रूफ कुछ है ही नहीं इसमें, तो सिंपल सी बात है। ठीक है, तो अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स के लिए आ, कुछ चीज़ें लिख देता हूँ यहाँ पर, जिससे कि हम फंडामेंटली क्लियर हो जाए। ठीक है, तो एक और चीज़ समझना कि भले ही हमने इस चीज़ को limit के बराबर कर दिया है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हम हर बार इसी को यूज़ करेंगे। ठीक है, कोई नेसेसिटी थोड़ा है, हमारा मेन एम क्या है पहले आप उसको क्लियर रखो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ तो जैसे मानो किसी ने बनाया कि हमें मान लो किसी ने बोल दिया थ्री एक्स माइनस फाइव, ठीक है, ये आपका फंक्शन हो गया, और किसी ने बोल दिया बताओ माइनस टू से लेकर के फाइव तक, इसका आपको बताना है क्या है ये, क्या किसके बराबर होगा ये। इसका मतलब क्या है फटाफट से बताओ। अगर डायग्राम बनाया जाए तो कोई लाइन बनेगी ऐसे करके थ्री एक्स माइनस फाइव, ठीक है ना, और एक मिनट माइनस टू पे जीरो तो नहीं हो रही है ना, माइनस टू डालो इसके अंदर, माइनस सिक्स, ठीक है, तो माइनस इलेवन हो रही है उल्टा, एक मिनट ये तो ज़्यादा ही वो हो जाएगा, ये माइनस टू होगा यहाँ पर, ठीक है ना, ऐसे, और यहाँ पर कहीं पे फाइव होगा, ठीक है, सो फाइव के लिए हमारा ये बनेगा। तो अगर आप मुझसे बोला जा रहा है एरिया कितना होगा, अभी के लिए हम पहले नेगेटिव एरिया को छोड़ देते हैं, ठीक है, अभी के लिए तुम्हें समझ नहीं आएगा नेगेटिव एरिया क्या होता है, ठीक है, वो आज ही की क्लास में समझ में आ जाएगा सब कुछ, सब आज पूरी डिस्कवरी होने वाली है जितनी भी उस टाइम पे हुई थी, जो जिसको करने में भी पचास साठ साल लगे थे, वो आज हम लेक्चर में करने वाले हैं, ठीक है। तो मान लो मैंने ले लिया minus one, in fact minus one won't do it either, simple one भी ले लेते हैं ना तब भी ये नेगेटिव जा रहा होगा। ओके, तो मैंने डायग्राम ही गलत बनाया है, मैं यही सोच रहा था ये डायग्राम ही गलत बना दिया। थ्री एक्स माइनस फाइव है ना, रुको, ठीक है, so three x minus five, अगर मैं इसमें फाइव डाल दूँ, फाइव, ठीक है, सो फाइव पे ये कितना होगा, फिफ्टीन माइनस फाइव यानी कि टेन पे होगा, ठीक है, तो यहाँ पे कहीं पे होगा, ऐसा लगेगा यहाँ पर ये फाइव बाई थ्री पे होगा, राइट। तो मान ले कि फाइव बाई थ्री, तो मान लो ये टू है, ठीक है, तो हमारे को दे रखा है कि हमें टू से लेकर के फाइव तक का एरिया बताना है। टेंशन मतलब हम पूरा नेगेटिव भी देखेंगे कि अगर कोई बोल देगा यहाँ पे माइनस वन, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का एरिया क्या होता है, कैसे डिफाइन करेंगे, क्या है, वो सब देखेंगे, आज ही देखेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल टू से फाइव अगर किसी ने बोल दिया तुमसे करने के लिए, ठीक है, तो मैथमेटिशियंस ने बोला हमारा एम क्या है, क्या हमारा एम limit निकालना है या हमारा एम एरिया निकालना है। तो एकदम से आवाज़ आई दिल से कि नहीं, हमारा एम तो हमेशा से एरिया निकालना था, हमें क्या फर्क पड़ रहा है कैसे निकला। तो इस टाइप की चीज़ों पर हमने क्या करा, हमने सीधे बोल दिया ट्रेपेजियम का एरिया निकाल लो, सिंपल। ट्रेपेजियम का एरिया क्या हो जाएगा, ये मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको शो किया था इस टाइप की चीज़। तो अगर इसमें टू डालोगे तो इट वुड बी, ये हो जाएगा वन और ये आपका है टेन, यानी कि ये जो लेंथ है ये है टेन और ये है one, so one plus ten, right. So this is basically thirty three by two, तो ये इसका एरिया आ गया, ठीक है। वो सब तो ठीक है, उससे मतलब नहीं है। तो बेसिकली ये जो नोटेशन है, ये जो नोटेशन आपके सामने लिखी हुई है दो से लेकर के पाँच तक, थ्री एक्स माइनस फाइव ये बराबर हो गया थर्टी थ्री बाय टू के। अब इसको मैंने निकाला कैसे वो मैटर नहीं करता है, उसके तो बहुत तरीके हो सकते हैं। एक तरीका क्या हो गया कि हमने limit वाले तरीके से निकाला हो इसको, जो कि अल्टीमेटम तरीका है, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि मैंने कोई एरिया का फॉर्मूला फॉर्मूला यूज़ करके निकाला है। और तीसरा तरीका जो है वो अभी हम लोग फ्यूचर में पढ़ेंगे, फ्यूचर यानी कि बाद में पढ़ेंगे, क्योंकि ये बाद में ही निकाला गया था। This was the most magical तरीका, क्योंकि ये सबसे वन ऑफ द बेस्ट तरीका है, बड़े आराम से, और हर एक कर्व का एरिया निकाला जा सकता है इसकी बेसिस पे। क्या है वो तरीका वो हम बाद में डिस्कवर करेंगे। अभी तो हमारे पास सिर्फ ये दो ही तरीके हैं, और इसके बेसिस पे भी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हम बता सकते हैं। और क्या कहते हैं उसको, और ऐसा नहीं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये जेई अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो ऑब्वियसली तो उसके लिए तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि जेई की आदत है ऑब्सोलेट चीज़ों से जेम निकालने की। एनीवेज, तो अगर मानो मैं तुम्हारे सामने लिख दूँ ये निकालने के लिए ज़ीरो से लेकर के वन तक, और किसी ने बोल दिया स्क्वायर रूट के अंदर वन माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है, कोई बोल रहा है ये निकालो, तो एक्चुअल में ये चीज़ है ये एकदम से ये उन्हीं को समझ में आएगी जिन्होंने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ रखी है। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जो सर्कल होता है, सर्कल की जो इक्वेशन होती है, वहाँ से हम ये बोल सकते हैं कि ये जो चीज़ लिखी हुई है आपके सामने, अगर आप इसको पूरा बनाओगे तो ये सिंपल यूनिट वन रेडियस का एक सर्कल बन जाएगा एक्चुअल में, ठीक है, ठीक है ना। हालांकि हमें जो रिक्वायरमेंट है, जो हमारा ग्राफ बनेगा वो सिर्फ इतना है, ये ज़ीरो है और ये वन है, पर एक्चुअल में अगर आप इसको पूरा बनाएंगे तो ये पूरा एक सर्कल बन जाएगा, मतलब सही वाला सर्कल बनेगा, मैंने तो उल्टा सीधा बना दिया, मतलब जो पूरा एकदम सर्कल बन जाएगा। पर हमारे जो काम का है वो उसका सिर्फ एक क्वार्टर है और मुझे इसका एरिया चाहिए, ठीक है। तो एक तरीका क्या हो जाएगा इसका एरिया निकालने का कि हम सीधे सीधे इस पूरे सर्कल का एरिया निकाल लेते। सर्कल का एरिया का फॉर्मूला हमें पहले से पता है, दैट इज पाई आर का स्क्वायर, सही कह रहा हूँ मैं एकदम। अगर एक उसमें से वन फोर्थ निकालना है तो पाई आर स्क्वायर को चार से डिवाइड कर दो, है ना, तो पाई रेडियस कितना आएगा, वन का square divided by four, so final answer is pi by four, ठीक है, ठीक है, डन हो गई बात। तो ये तो हमने उससे कर लिया, पर अगर अभी यही मुझे limit से करना होता, मतलब बेसिकली अगर मेरे को ये फॉर्मूला नहीं पता होता तो मुझे इसको limit से करना पड़ेगा। वो तो ये कह लो कि हमें पता था, इत्तेफाक की बात थी। अब जैसे मान लो अगर मैं तुम्हें दे देता हूँ, क्या दिया जाए, कुछ ऐसा दिया जाए जिससे कि आ, मतलब एक्चुअल में लगे कि हाँ कुछ निकाला। जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में किया था एक्स का स्क्वायर, राइट, वो आ, एक नेक्स्ट लेवल चीज़ थी। तो जैसे मैं दे, तो मैं दे देता हूँ x cube minus six x, और इसका आपको एरिया निकालना है, um, इसका एरिया निकालो ज़ीरो से लेकर के, ज़ीरो से भी क्यों, वन से लेकर, ठीक है, वेट अ सेकेंड, ये कितना होगा, it is two point something, right, so two तक, वन से लेकर के टू तक, बस इतना बता दो। चलो बताइए भाई इसका एरिया क्या होगा, x cube minus six x, one से टू तक, ये बताना है आपको, ठीक है। सो uh, अब देखो ये जो है ना, अगर आप इसका ग्राफ बनाने बैठोगे ना तो ये एक पॉलिनोमियल है, ठीक है, और इसका ग्राफ जो है वो कुछ ऐसा बनेगा। यहाँ का तो मैं कह नहीं सकता, देखो अगर गैस कर लिया तुमने तो ये ऐसा बनेगा x into x square minus six, इसको हम लिख सकते हैं x into x minus root x into x plus root x, ठीक है। तो एक जो इसका रूट है वो तो ज़ीरो होगा, वो तो ज़ीरो होगा, तो एक तो इसका ज़ीरो रूट होगा, दूसरा जो ये रूट है ये इसका रूट सिक्स है, और जो इसका तीसरा रूट होगा that would be minus root x, क्योंकि क्यूबिक है ना, तो ये ऐसा जाएगा इसका ग्राफ, ठीक है, इस प्रकार। पर हमारे काम का क्या है, हमारे काम का ये वन है और ये कहीं पे टू है, तो हमारे काम का तो बस इतना सा एरिया है। पर अब कुछ लोग चौंक गए होंगे कि यार ये तो नेगेटिव एरिया आ गया सर जी, ये तो नेगेटिव एरिया आ गया, ये कैसे निकालोगे? तो जो मैंने तुम्हें पढ़ाया है, जो मैंने तुम्हें पूरा एनालिसिस जो मैंने तुम्हें प्रीवियस लेक्चर में कराया था, उसमें जो हमने एग्जाम्पल्स लिए थे उन समय मैंने जो ग्राफ था वो हमेशा या तो वाई एक्सिस के ऊपर बनाया था, चाहे इंक्रीजिंग हो चाहे डिक्रीजिंग हो, राइट। तो उसी डिस्कशन को अगर हम थोड़ा अलग तरीके से एक्सटेंड करेंगे ना तो हमें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि आ, क्या चल रहा है। सो, मान ले कि ये कोई कर्व है ऐसे करके, ये डिनोम देखो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो अब आप नीचे आ चुके हो और ये कोई एक पॉइंट है ए, ये कोई दूसरा पॉइंट है बी, ठीक है, और आप ए से लेकर के बी तक निकाल रहे हो area. So this is the aim कि हमें ये एरिया जो है ये हमें चाहिए। तो अब कैसे चाहिए, कैसे निकालेंगे, तो क्या निकालेंगे, क्या वही यूज़ करेंगे जो हमें यूज़ करना आता है, ठीक है। तो वही हमने रेक्टेंगल बनाना शुरू कर दिया। तो मान लो इनर sum है, मान लो अभी के लिए ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होता, मतलब इंक्रीजिंग क्या, एक एक मोनोटोन वो लो इसकी, या तो ऐसा, चलो ऐसा ही बना देते हैं, ऐसा, ठीक है, इस टाइप से बना दिया मैंने इसको, ठीक है। तो अगर आप इसमें इनर रेक्टेंगल्स बनाने की सोच रहे हो तो यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है, वही आइडिया है पर लेटा हुआ, समझ में आ गई बात, राइट, सही कह रहा हूँ मैं एकदम। तो आइडिया तो सेम है बॉस, आइडिया तो सेम है, तो क्या फॉर्मूले भी सेम होंगे? हाँ फॉर्मूले भी सेम होंगे। अरे यार ये जो पॉइंट है ये है क्या, ये पॉइंट एक्चुअली है क्या? अगर ये फंक्शन तुम्हारा एफ एक्स है और ये तुम्हारा डिस्टेंस को हमने अभी भी एच बोला है, तो ये पॉइंट तो अभी भी ए प्लस एच है, तो ये जो पॉइंट है ये तो अभी भी एफ के अंदर ए प्लस एच है ना। तो अगर मैं इस रेक्टेंगल का तुमसे एरिया पूछूं तो उसके लिए जो ये हाइट होगी वो किससे दी जाएगी, वो दी जाएगी एफ ए प्लस एच से, और जो विड्थ होगी वो ये होगी। हालांकि इस टाइम पर एफ ए प्लस एच जो होगा वो क्या होगा, वो नेगेटिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। सो ऑब्वियसली प्रॉब्लम है, मतलब प्रॉब्लम इन द सेंस कि um, मतलब जो हम एरिया निकाल रहे हैं उसका वो बेसिकली नेगेटिव कैसे आ सकता है ना, तो उसका रीज़न क्या है कि एफ ए प्लस एच जो है वो नेगेटिव है, ठीक है। तो या तो तुम minus F A plus H use कर लो, पर हमें हमें आलसी लोग फिर से वही मैथमेटिशियन से ज़्यादा आलसी कोई नहीं होता है, ठीक है। तो आ, जो हमारा जो पुराना वाला फॉर्मूला है जो हम यूज़ कर रहे हैं इतने टाइम से, यानी कि H into F A plus H, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे करके हम सारा पूरा लिखने वाले हैं इस चीज़ को। बिल्कुल वही सेम चीज़ बन जाएगी, देख लिया होगा तुमने, बिल्कुल वही सेम बनने वाला है, सेम टू सेम।
ठीक है ना, ये एफ ए प्लस एच से जाके शुरू होगा और आखिरी में ये कहाँ जाके रुकेगा, ए प्लस एन एच, यानी कि बी पे जाके रुकेगा, राइट। तो ये तो आपका वही वाला फॉर्मूला आ गया, इसको ही तो हमने शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख रखा है, एच सिग्मा एफ के अंदर ए प्लस आर एच, ठीक है, जहाँ पे आर जो है वो वन से लेकर के एन तक है। इसको हम लोग वैसे तो अपर sum बोलते हैं, पर इस वाले केस में ये लोअर sum है अगर ये नेगेटिव है। अब ये सब चीज़ें याद करने की जरूरत नहीं। अगर मैं इसके ऊपर बोल दूँ limit n tends to infinity, तो ये जो आ गया, ये जो आ गया, ये क्या है, ये एक्चुअल में क्या, ये एक्चुअल में एरिया है इसका? नहीं, ये एरिया नहीं है, क्योंकि ये अगर आपने गेस कर लिया हो तो क्योंकि, क्योंकि ये जो फंक्शन एफ एक्स है ये एक्स एक्सिस के नीचे है, मतलब एटलीस्ट इतना पार्ट तो हमेशा नीचे होगा, फिर चाहे इसके आगे का पार्ट कहीं पर भी जाए, ऊपर जाए, हमें मतलब नहीं। ये पूरा पार्ट तो नीचे है, और अगर ये वाला पूरा पार्ट नीचे है, अगर ये पूरा पार्ट नीचे है तो एक एक पॉइंट जो इस फंक्शन पे लाई कर रहा होगा वो नेगेटिव होगा, यानी कि जितने भी ये जो आपकी फंक्शनल वैल्यूज आएंगी, यानी कि F A, F A plus H, F A plus two, ये सब की सब नेगेटिव है। और ये जो विड्थ है इसकी एच, ये सारी की सारी पॉजिटिव है, ये सारी की सारी पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव इंटू नेगेटिव करोगे तो हर आंसर इंडिविजुअली नेगेटिव हो जाएगा। तो ये क्या है, एक नेगेटिव क्वांटिटी है, इसके आगे वाला भी क्या है नेगेटिव, इसके आगे वाला भी क्या है नेगेटिव, एंड सो ऑन, ये सब भी क्या है आपका नेगेटिव। तो ये पूरी चीज़ क्या होने वाली है, नेगेटिव होने वाली है। पर क्या एरिया कभी नेगेटिव हो सकता है? पहला पॉइंट तो आपका ये क्वेश्चन ही गलत है कि एरिया नेगेटिव हो सकता है, आप पूछ भी नहीं सकते, क्योंकि एरिया जो है वो एक फिजिकल क्वांटिटी है कि हाँ भैया ये कोई चीज़ है तो ये मान लो कुछ, अ, फिफ्टी स्क्वायर यूनिट घेरती है, तो हम इसमें क्या कर रहे होते हैं, मैंने बता रखा है व्हाट इज एरिया वाला एपिसोड देख के आओ, मैंने उसमें समझा रखा है व्हाट इज एरिया, उसमें मैंने डीप में समझाया एरिया होता ही क्या है। तो मैंने समझाया कि एक्चुअल में हम लोग इसे अगर ये स्क्वायर यूनिट है, एक स्क्वायर है जिसका एक ये और ये है, तो इसके बेसिस पे हम लोग काउंटिंग करते हैं बेसिकली, ठीक है। अच्छा एक दो तीन चार पाँच, हाँ तो फाइव स्क्वायर यूनिट इतना एरिया हो गया आपका, ठीक है ना। अगर इतना बड़ा कोई ऐसे घुमा हुआ सरफेस है तो ऐसे कितने आप, अ, जो है स्क्वायर उसमें घुसा लीजिए, ठीक है। तो जो पूरे पूरे आ जाए वो ठीक है, जो आधे अधूरे आ जाएँ, बेसिकली आप मेनली इन स्क्वायर्स के बेसिस पे काउंटिंग कर रहे होते हो और आप उससे आइडिया देते हो। तो आप बोलते हो फिफ्टी फाइव बाई थ्री, तो कुछ तो पूरे पूरे आ जाते हैं और कुछ आधे अधूरे आते हैं, वो ही फ्रैक्शन होता है। उससे मतलब नहीं है, मतलब क्या है कि ये हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा। तो एरिया इज ऑलवेज पॉजिटिव, पर ये जो limit आई है आपकी this time it is negative. तो लोगों ने बोला कि ये जो हमारा integral है, इस integral को हमने थोड़ा टाइम पहले, ये जो integral होगा कि फंक्शन एफ एक्स दे रखा है और आप ए से बी तक इसका एरिया निकाल रहे हो, ठीक है, ये जो integral हमने जिसको बोला है ये हमने इस limit के बराबर कर दिया था पहले, ठीक है। तो क्यों ना हम इसको अभी भी इसके बराबर ही कर देते हैं, पर जब भी हमें पता चलेगा कि अच्छा ये तो हमने नेगेटिव का एरिया निकाला है, तो, अ, हम ऑटोमेटिकली बोल देंगे जो भी भाई इसका आंसर आएगा, मान लो इसका आंसर आ गया माइनस ट्वेंटी फाइव, तो हम बोल देंगे एरिया कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। उसमें प्रॉब्लम ही क्या है। अब बार बार यार ये बोलो कि नेगेटिव है तो यहाँ माइनस लगा देना, तो ये प्लस माइनस लगाते हुए ना एकदम से देखने में और डरावना लगने लगेगा, पहले ही इतना डरावना सा ही है, समझ रहे हो बात को, कि अगर मैं यहाँ ऊपर, ये जो ऊपर दिख रहा है तुम्हें, यहाँ पे अगर मैं प्लस माइनस लगा दूंगा तो ये और डरावना लगने लगेगा कि अरे मर गया ये प्लस माइनस कहाँ से आ गया, ठीक है। तो ये सब नौटंकी नहीं करी हमने, सीधे बोल दिया कि ये जो integral है इस, ये इसके बराबर है, इस limit के बराबर है, और ये भी हमने समझ लिया है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। बस अगर फंक्शन आपका एक्स एक्सिस के बिलो होगा तो जो integral की वैल्यू है वो नेगेटिव आने वाली है, पर जो एरिया होगा वो आप उस integral का माइनस कर देना, ठीक है। तो इसको एक नया नाम दिया गया मैथ की दुनिया में, इसको बोला गया एल्जेब्रिक एरिया, ठीक है। ये भी आप बुकों में बहुत टर्म पढ़ोगे, हालांकि उसमें सीधे सीधे रटवा दिया जाता है कि ये जो integral का साइन होता है ये एल्जेब्रिक एरिया होता है। भैया क्यों होता है, हम क्यों मान लें, है ना। तो एल्जेब्रिक एरिया का कंसेप्ट यहाँ से आया। तो इसका ये कोई फालतू का कंसेप्ट बना दिया गया है कि एरिया जो है वो नेगेटिव हो गया है, जैसे कितना बड़ा तुम भाई साहब पीएचडी लेवल की बातें कर रहे हो, एरिया नेगेटिव हो गया, ऐसा कुछ नहीं है, कोई बहुत हाई टेक लेवल की बातें नहीं हो रही हैं, कोई एंटी मैटर नहीं है ये कि तुम ब्लैक होल के अंदर डालोगे और कुछ हो जाएगा, टाइम मशीन बन जाएगी, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है इसके अंदर, कोई हाई टेक कंसेप्ट नहीं है, सिंपल सी बकवास है। उसको वो सिंपल एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस से बिलो था तो इसलिए वो नेगेटिव आ रहा था। तो लोग जो पढ़े लिखे लोग हैं वो तो इसको एल्जेब्रिक एरिया बोलते भी नहीं थे पहले, पर फिर ये हुआ कि चलो ठीक है, बच्चों को समझाने के लिए एल्जेब्रिक एरिया बोल दिया गया इसको कि जो उसमें है नीचे है। पर अब फिर एक और लेवल का डाउट आया, उनने बोला चलो ठीक है यहाँ तक तो चलो ठीक है, पर मान लो अगर ये इस टाइप का फंक्शन है जो कि हमें दे रखा है, जैसे ये वाला फंक्शन था एक्स क्यूब माइनस एक्स, अब मान ले कोई ज़ीरो, ये ज़ीरो है ना, मान ले यहाँ पे ये पॉइंट है फाइव, ठीक है, कोई बोल दे ज़ीरो से फाइव तक का एरिया बताओ, तो इतना एरिया तो नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है ना, और इतना एरिया क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मुझे ये limit मतलब क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैं कैसे इसका एरिया निकालूंगा? अगर ये फंक्शन क्या था, ये फंक्शन था एक्स क्यूब माइनस एक्स, तो अगर तुम लिख दो एक्स क्यूब माइनस एक्स और तुम यहाँ लिख दो ज़ीरो से लेकर के फाइव तक, तो क्या ये जो तुम्हें दे रखा है वुड इट वर्क, क्या ये काम करेगा? काम करेगा मतलब कि ये जो limit है, limit n tends to infinity है ना, एच सिग्मा एफ के अंदर ए प्लस आर एच, ठीक है ना, आर इक्वल्स टू वन से एन तक, ये जो limit है क्या ये limit काम कर जाएगी दोनों के लिए एक साथ बिना कुछ करे? तो लोगों ने सोचा देखते हैं, काम करके देखते हैं ना, तो पता चल जाएगा अपने आप ही। तो ठीक है चलो निकालते हैं, आओ निकालते हैं, चलो आ जाओ। तो क्या दे रखा है, ज़ीरो से लेकर के फाइव तक आपको बताना है कि एक्स क्यूब माइनस एक्स, ठीक है। चलो भी बताओ, शुरू हो जाओ। क्या दे रखा है, limit n tends to infinity, और एच का मतलब क्या होता है, बी माइनस ए, यानी कि इधर क्या आ जाएगा five minus zero divided by n, तो बेसिकली ये बन गया फाइव बाई एन, ठीक है। So five by n sigma r equals to one से लेकर के एन तक जाएगा, और एफ जो फंक्शन है हमारा, एफ के अंदर ए प्लस आर एच, तो फंक्शन हमारा एक्चुअल में क्या है, एक्स क्यूब माइनस एक्स है, पर पहले हम लिख देते हैं। तो हमारा ए जो है वो तो जीरो है, तो सिंपल क्या आ जाएगा आर इंटू एच, यानी कि फाइव बाई एन, ठीक है। तो फाइव आर बाई एन ये मुझे सब्सटीट्यूट कर देना चाहिए इसके अंदर, तो क्या आ जाएगा five cube r cube by n का cube minus five r by n, ठीक है। तो ये आ जाएगा, राइट। तो अब हम सिग्मा निकाल लेते हैं, तो सिग्मा ब्रेक हो जाएगा भाई। अगर सिग्मा को देखा जाए तो क्या होगा इसके अंदर, Five cube by n cube ये तो बाहर आ जाएगा। और आप बेसिकली सिग्मा आर क्यूब निकाल रहे होगे। सिग्मा आर क्यूब किसके बराबर आता है? जल्दी से बता दो फटाफट से। किसके बराबर होता है? N into n plus one by two का होल स्क्वायर कैसे आ गया ये? फॉर्मूला होता है जो याद हो जाता है हम लोगों को बहुत टाइम में। फिर फाइव बाई एन बाहर आ जाता है तो सिग्मा आर कर लोगे, उसकी वजह से क्या आ जाएगा? N into n plus one by two ठीक है ठीक है जी, ठीक है। ऑल राइट और ये limit लगी हुई है limit n tends to infinity अब हम कुछ चीज़ें पहले सिंप्लीफाई कर लें। ठीक है सो फाइव बाय एन ये तो बाहर निकला हुआ है ही। इनफैक्ट इसको भी अंदर ही ले जाते हैं, पूरा एक बार में कर देते हैं ना इसको। बार बार कहाँ इसको करते रहेंगे। तो ये बन जाएगा फाइव की पावर फोर और एन की पावर फोर इनफैक्ट ये भी मैं एक बार में ही लिख देता हूँ वेट अ सेकेंड तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा फाइव की पावर फोर एन का स्क्वायर ये हो जाएगा एन प्लस वन का होल स्क्वायर नीचे आ जाएगा टू एन की पावर फोर ठीक है माइनस इधर क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा five n into n plus one divided by two n का स्क्वायर ठीक है, ये बन गया। और अब limit देखो क्या दे रखी है limit दे रखी है एन टेंड्स टू इन्फानाइट ठीक है एन टेंड्स टू इन्फानाइट अब फिर से कुछ लोग सोच रहे होंगे, अब हम क्या करेंगे? तो फिर से वही, अगर आपने प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्स ले रखा होता ना तो इसको तो हम मज़े मज़े में सॉल्व कर देंगे, क्योंकि इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी बन रहा है एक एक में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये n square into n square into five की पावर फोर तो यहाँ आ जाएगा फाइव की पावर फोर डिवाइडेड बाय नीचे से टू आ जाएगा। ठीक है, लोग समझ गए होंगे कोएफिशिएंट अपॉन कोएफिशिएंट होता है। कैसे होता है, क्या होता है, वो सब limit के प्रॉब्लम सॉल्विंग कोर्स में बहुत ज़्यादा डीप में पढ़ाया जा चुका है तो उसकी आप टेंशन मत लो। ये हो जाएगा five by two so final answer कितना हो गया? फाइव की पावर फोर कितना होता है? फाइव इंटू फाइव वो जो भी होता होगा, ये इसका फाइनल आंसर हो गया। फाइनल आंसर यानी कि चलो निकाल ही लेते हैं, निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। So this is basically one twenty five into five अच्छा ये तो ओ सॉरी <laughs> पच्चीस इंटू पच्चीस छः सौ पच्चीस। सो छः सौ पच्चीस यानी कि हो गया six six twenty by two यानी कि three hundred and ten square units I hope so ये सही आया है, मुझे कुछ डाउट हो रहा है इस पर पर एनीवेज मुझे लग रहा है शायद सही होगा। एक मिनट। ओ शिट मैन ये जो मैंने बनाया था, ये ग्राफ किसका था? ये ग्राफ तो अच्छा ये graph x cube minus x six x का था। ओके सॉरी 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 यहाँ पर सिक्स एक्स भी था। ओके सॉरी तो यहाँ पर एक सिक्स एक्स्ट्रा आएगा। ठीक है तो ये सिक्स एक्स का ग्राफ था। क्योंकि फिर ग्राफ अलग हो जाएगा ना, पता नहीं फाइव इधर लाई करेगा या इधर लाई करेगा। वैसे मैंने तो जान ये जो ग्राफ बनाया था, मैंने ये x cube minus six x जो ऊपर वाला फ़ंक्शन था, उसके हिसाब से बनाया था। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे थर्टी हो जाएगा basically that's it that's the only change that's happening so thirty by two हो रहा है यहाँ पे। थर्टी बाई टू ठीक है तो छः सौ पच्चीस में से थर्टी हटा दो। कोई फ़र्क थोड़ा पड़ गया ज़्यादा यार। फाइव नाइन्टी फाइव हो जाएगा। Five ninety five by two that is the new area ठीक है, ये आपका एरिया आ रहा है। अब मैं एक, तुम्हें एक इंटरेस्टिंग चैलेंज दे रहा हूँ। तो ये जो पॉइंट है, ठीक है बेसिकली जहाँ पर ये ज़ीरो हो रहा है फंक्शन, कौन सा पॉइंट है जहाँ पर ये ज़ीरो हो रहा है, ये हमने अभी निकाला था, ये आपका रूट एक्स, ये पॉइंट है रूट एक्स, जहाँ पर ये रूट सिक्स, जहाँ पर ये ज़ीरो हो रहा है। मैं कह रहा हूँ एक बार, एक बार के लिए ये निकाल के देखते हैं, ज़ीरो से लेकर के रूट सिक्स तक निकालते हैं हम लोग, सही है, सेम चीज़ x cube minus six x. तो अल्टीमेटली सोच के देखो, अगर मैं इसके एरिया की बात करूँगा तो ये क्या आने वाला है, ये एक्चुअल में क्या आएगा, ये एक्चुअल में नेगेटिव आएगा। कितने लोग समझ गए ये नेगेटिव क्यों आएगा, क्यों आएगा नेगेटिव? इसलिए नेगेटिव आएगा क्योंकि ये फंक्शन आपका नेगेटिव है, तो इतने इंटरवल में देखो ना, इतने इंटरवल में नेगेटिव है, इतने इंटरवल में तो पॉजिटिव होगा, पर हमने जो निकाला है जीरो से फाइव में, उसमें अल्टीमेटली क्या हो रहा होगा, मान लो जैसे तुमने अगर इसका integral निकाला, ठीक है, और सॉरी इसका एरिया निकाला, वो आ गया मान लो ए वन के बराबर, ठीक है, और ये आपका ए वन आ गया, ठीक है, और इसका जो एरिया है, इसका जो एरिया है वो क्या हुआ, वो है मान लो ए टू, ठीक है। तो ओरिजिनली अगर मैं बोलूँगा कि इन दोनों के एरिया का sum कितना होगा, तो आप क्या बोलोगे, A one plus A two, खत्म बात, खत्म बात, ठीक है। अच्छा, ज़ीरो से रूट सिक्स तक का जो एरिया है, सॉरी एरिया नहीं, जो ये integral आया है ये तो नेगेटिव होगा, पर ये किसके बराबर होगा, जो एरिया ए वन है हमारा उसके नेगेटिव के बराबर होगा ये, क्योंकि एरिया ए वन तो हमेशा पॉजिटिव ही होने वाला है, तो माइनस ए वन के बराबर होगा ये। और अगर आप रूट सिक्स से लेकर के फाइव तक एरिया निकालते हैं, ग्राफ अपने दिमाग में रखो, ग्राफ अपने दिमाग में रखो कि अगर ये रूट सिक्स है, ठीक है ना, और ये मान लो फाइव है, और क्या कहते हैं इसको, फाइव इतनी पास नहीं होगा, फाइव काफ़ी दूर होगा एक्चुअल में, तो हम इसका ग्राफ भी गलत स्केलिंग में बना रहे हैं एक्चुअल में, ठीक है। अगर इसको मैं एक्चुअल ग्राफ इसका बनाया जाए तो ये, अ, कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा, तो ये कहीं पे फाइव होगा जाके, ठीक है, और ये रूट सिक्स होगा। ओके जी, परफेक्ट। तो ये आपका नेगेटिव एरिया है और ये आपका पॉजिटिव एरिया है, ठीक है। तो, अ, अगर आप रूट, सॉरी, हाँ, अगर आप रूट सिक्स से फाइव, अ, का एरिया निकालेंगे तो वो हमने, वो सिंपल आपका ए टू आएगा, यानी कि पॉजिटिव। तो जो तुमने, जब हमने इस पूरे का निकाला, जब हमने ये पूरा का पूरा निकाला ज़ीरो से लेकर के ज़ीरो से लेकर के फाइव, ठीक है, x cube minus six x, तो उसने मुझे क्या दिया, क्या उसने मुझे A one plus A two दिया? तो ये A one plus A two होगा या फिर ये A two minus A one होगा, ये एक्चुअल में A two minus A one होगा, ये नहीं होगा, ठीक है। So that was a big problem actually, क्योंकि, अ, जो हमारा एम था एरिया निकालने का, तो अगर आपको एरिया निकालना है ना तो पहले आप ज़ीरो से रूट सिक्स निकालो, फिर आप, अ, मतलब रूट सिक्स से फाइव तक निकालो, और फिर इसका तो उल्टा कर दो तो ये हो जाएगा ए वन, बेसिकली ये माइनस ए वन आएगा तुम्हारे पास, तो इसका माइनस ले लो और इन दोनों को प्लस कर दो, ठीक है। अगर आपने पूरा निकाल दिया एक बार में तो फिर नेगेटिव और पॉजिटिव मिल करके, इसलिए इसको एल्जेब्रिक एरिया बोला गया था बाद में, क्योंकि एकदम एल्जेब्रिक क्वांटिटीज की तरह प्लस हो रहे हैं कि मान लो ये वाला एरिया हमारा आ गया मान लो माइनस ट्वेंटी फाइव और ये वाला आ गया मान लो हंड्रेड, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव हो जाएगा ये, अगर आप इन दोनों को जोड़ोगे तो। जबकि रियलिटी में अगर आप बोलोगे एरिया कितना है तो आप बोलोगे एक सौ पच्चीस, सौ इसका और माइनस पच्चीस इसका, ठीक है। अच्छा, अब जो हमारा जो एक्चुअल एरिया आया था वो कितना था, five ninety five by two.
इससे एक चीज़ है जो कि पक्का समझ में आ रही है, क्या वो, क्या है वो, कि ये पॉजिटिव है। अगर आपका जो integral है वो पॉजिटिव आया, इससे हम क्या समझ पाए कि हमारा जो ऊपर, जो एक्स एक्सिस के जो ऊपर वाला एरिया होगा ना, वो ज़्यादा होगा as कंपेयर टू जो एक्स एक्सिस के नीचे वाला एरिया है। तभी तो इन दोनों का जो एल्जेब्रिक sum है वो पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि ऊपर वाला जीत गया। अगर ये नेगेटिव आ जाए, जैसे कि अगर तुम एक एक्सरसाइज के फॉर्मेट में अगर तुम जीरो से थ्री तक निकालोगे x cube minus six x का, तो इसका आंसर आएगा minus six point seven five, ठीक है। दिस इज़ नेगेटिव, तो इसका क्या मतलब है, अगर यहाँ पे ये थ्री ले लो आप, ये यहाँ पर आएगा थ्री, ठीक है, तो क्लियरली यहाँ पे आपको दिख जाएगा। जैसे अगर हम डायग्राम थोड़ा सही से बनाऊँ अगर मैं, एक मिनट, ठीक है ना, ये तो रूट सिक्स का मतलब क्या होता है, टू पॉइंट समथिंग, तो थ्री तो इसके पास बनेगा, फाइव थोड़ा सा इससे दूर बनेगा, है ना। तो और ये इसका कुछ इस टाइप से ग्राफ बनता है, और फिर ये एकदम से बहुत जल्दी राइज करता है, ठीक है ना, एकदम से बहुत तेज़ राइज करेगा, ठीक है। तो जब आप तीन तक रहते हो ना, तो, तो क्लियरली आपको दिख रहा है कि जो नीचे वाला एरिया है वो ज़्यादा है as कंपेयर टू जो ऊपर वाला एरिया है, क्लियरली आपको दिख रहा है, राइट। तो इसीलिए जब हमने ज़ीरो से तीन तक इंटीग्रेट किया ना, जब हमने ज़ीरो से तीन तक इंटीग्रेट किया तो, तो आंसर आया minus six point seven five. Basically negative आपका integral आया। क्यों? क्योंकि अगर इसको हम एरिया ए वन बोल देते हैं, इसको ए टू बोल देते हैं, तो माइनस ए वन आएगा एक्चुअल में। तो, तो A two minus A one जब आप करोगे तो क्योंकि ए वन जो है वो एक्चुअल में बड़ा है, तो A two minus A one में ये जीत जाएगा, तो आंसर आपका नेगेटिव हो जाएगा। पर जब हमने फाइव तक निकाला तो फाइव तक आप देख पा रहे हो ये इतना बड़ा, ठीक है ना, ये आ, आ भी नहीं रहा है स्क्रीन में जिस हिसाब से मैंने डायग्राम बनाया है, ठीक है ना, ऐसे पूरा। तो क्लियरली ये पूरा बहुत बड़ा एरिया हो गया। इस वजह से जब हमने इसमें जब हमने दोनों का डिफरेंस लिया तो एरिया ए वन जो है हमारा ये हार गया, ठीक है, क्योंकि ये छोटा हो गया इसके कंपैरिजन में, इसलिए ओवरऑल आंसर आपका पॉजिटिव हो गया। तो ये सब लेवल पे कंसेप्चुअल बातें बेसिकली उस टाइम पे चल रही थी। तो कुछ रूल्स बनाए गए। रूल्स क्या बनाए गए, बेसिकली कह सकते हो आप ऑब्जर्वेशन बनाए गए उस टाइम पर, ठीक है, जिसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं बड़े आराम से। तो सबसे पहला जो फंडामेंटल जो ऑब्जर्वेशन उन लोगों ने करी, जो बहुत दिन तक काफ़ी सिंपल सी बात थी और काफ़ी ऑब्जर्वेशन से हम बता सकते थे, वो ये थी कि अगर एक फंक्शन एफ एक्स है और हम उसका integral ले रहे हैं और ए से लेकर के किसी ने गलती से ए ही लगा दिया यहाँ पर, तो इस वाले केस में तुम्हें क्या लगता है क्या आंसर आएगा? कोई भी फंक्शन हुआ, कैसा भी फंक्शन हुआ, ठीक है ना, अगर ये पॉइंट ए है, ठीक है, तो ऐसा एक लाइन बनेगा, सही कह रहा हूँ मैं, ऐसा ही लाइन बनेगा। अबे दूसरे पॉइंट पे तुम जाओ तो सही, तब तो तुम इनके बीच का एरिया निकाल पाओगे। अगर तूने ए से ए तक ही कर दिया तो ये तो बस एक स्ट्रेट लाइन है, this is simply a straight line. Straight line का कोई एरिया नहीं होता है, उसकी कोई विड्थ नहीं होती है, ठीक है ना। तो इसका ओवरऑल एरिया कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, क्योंकि अगर आप limit की डेफिनेशन से अगर आप यूज़ करने वाले हो तो limit में भी आप सिग्मा चलाओगे कहाँ पर, कुछ है ही नहीं करने के लिए, ठीक है। तो ये काफ़ी हमारा बेसिक फंडामेंटल हो गया।
ठीक है कि अगर ऐसा हो गया तो। सेकंड बात सेकंड बात जो और भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बातें हम इसमें कर सकते हैं, और वो बहुत कंफ्यूजिंग है, तो ध्यान से सुनना कि मैं क्या बोलने चाह रहा हूँ, ठीक है, तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। सो, जो हमने अभी पूरा एनालिसिस जितना भी हम लोगों ने किया है उसमें ये जो ए था और एक हमारा बी था, इसमें हमने पहले ही मान लिया था कि ए जो है वो बी से छोटा है, बेसिकली ए जो है वो बी के लेफ्ट हैंड साइड में है। तो अगर ये एक फंक्शन जा रहा था तो हमने ये ऐसे ऐसे कर दिया था और बोले था कि इसका जो एरिया है वो हमारा integral है, यानी कि अगर एक फंक्शन दे रखा है एफ एक्स और उसका आप integral निकाल रहे हो फ्रॉम ए टू बी, ठीक है, ये हम लोग इतनी देर से कर रहे थे, सही कह रहा हूँ मैं एकदम। तो हमने हमेशा से ऐसे किया बेसिकली ए से बी तक, राइट, लोअर से अपर तक। मान ले किसी ने इसी सेम चीज़ के लिए उसने ऐसे बोला, फंक्शन तो ये रखा एफ एक्स, पर अब उसने इसके आगे नीचे लिख दिया बी और यहाँ लगा दिया ए। मान लो किसी ने ऐसा कर दिया, बेसिकली इसको मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, जैसे अगर ये फंक्शन एफ एक्स है, एक हो गया तुम टू से फाइव तक का निकाल रहे हो तो नीचे छोटा है ऊपर बड़ा है, ठीक है, पर अगर मैं इसका रिवर्स कर दूँ, यानी कि यहाँ फाइव कर दूँ और यहाँ टू कर दूँ, तो क्या होगा? तो बेसिकली आप लेफ्ट टू राइट नहीं जा रहे, अब आप राइट टू लेफ्ट आ रहे हो, ठीक है। तो अब लोग सोच रहे हैं अब क्या करा जाए, ठीक है। तो अम, याद करो जब हम ए से बी में तो हमने किया क्या था, हमने ये जो पूरी जो ये लेंथ थी इसके हमने सबसे पहली स्टेटमेंट क्या थी, हमने बोला था इसके एन इक्वल डिविजन्स कर दो, तो एक डिवीजन की लेंथ कितनी आएगी, उसी को हमने क्या बोला है, एच बोला था, जो कि किसके बराबर होगा, बी माइनस ए, ये तो टोटल लेंथ हो गई, डिवाइडेड बाय एन। यही तो कर रहे थे हम लोग, यही करा था हम लोगों ने, सही कह रहा हूँ मैं एकदम। तो हमारा जो पूरा जो limit का जो हमारा फॉर्मूला है, limit n tends to infinity, वो क्या होता है, एच सिग्मा, ठीक है। फिर क्या आता है, एफ के अंदर कोई भी एक यूज़ कर लो, ए आर एच और आर इक्वल्स टू वन से लेकर के एन तक, यही होता है जहाँ पर हम एच की जगह पे ये सब्सटीट्यूट करते हैं। ये तो तब होता है जब बी माइनस ए तुम करते हो, ठीक है। पर अगर अब तुम ऐसे निकाल रहे हो, कोई बोलेगा ऐसे निकालने का सेंस ही क्या बनता है, मतलब क्या करना क्या चाह रहे हो ये बेसिकली बी से ए करके। मैंने कहा देखो भाई ऐसा है कि हमने ये बोला है कि अगर ये तुम्हारा नीचे वाला अगर ए है, जो भी नीचे लिखा हुआ है, जो भी नीचे लिखा हुआ है उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, जो भी नीचे लिखा हुआ है और ये जो भी ऊपर लिखा हुआ है और ये आपका फंक्शन एफ एक्स है, तो ये इसके बराबर होगा, किसके बराबर होगा, इसके, L I M N tends to infinity. फिर यहाँ पे क्या लिखा आता है, जो भी ऊपर लिखा हुआ है माइनस जो भी नीचे लिखा हुआ है डिवाइडेड बाय एन, बी और ए को मत देखो तुम, ये देखो ये जो ऊपर लिखा है और ये जो नीचे लिखा हुआ है, तो ये जो ऊपर लिखा हुआ है और ये जो कि नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। तो और फिर यहाँ पे सिग्मा का टर्म आ जाता है ए प्लस है ना आर के अंदर B minus A by N, right. अब अगर मैंने इसको इंटरचेंज कर दिया तो सोचो क्या होगा, जहाँ जहाँ पर भी ए और बी लिखा हुआ है उनको आप इंटरचेंज कर दो, दैट्स इट। यहाँ पे लिख दो बी, यहाँ लिख दिया ए, तो इधर भी इंटरचेंज हो गया, ये भी आपको क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है। अच्छा जब हमने ए से बी किया था तो हमने पहले ही बोल दिया था कि ए जो है वो बी से छोटा है ना, तभी तो सारा पॉइंट है उस डिस्कशन का, ठीक है। तो इधर आ जाएगा ए माइनस बी, अंदर देखिए आप यहाँ पर ए लिखा हुआ है, ये, ये आपका बी माइनस ए है, ठीक है। तो ये पूरा आपका चेंज हो जाएगा भाई, यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए की जगह पे यहाँ तो बी आ जाएगा और ये हो जाएगा ए माइनस बी। तो अब इसका सेंस क्या बना, ये जो हमने यहाँ करा है यहाँ पर, इसका मतलब क्या बना, what does it even mean, ठीक है। तो बहुत ध्यान से समझते हैं, जैसे मैं तुम्हें एग्जाम्पल से समझा देता हूँ। अम, सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं एक्स, एक सिंपल फंक्शन ले लिया एक्स, और मैंने बोल दिया इसको बताओ कि थ्री से लेकर लेकर के वन तक इसका एरिया एरिया जो है वो क्या होगा, ठीक है। तो सिंपल अगर हम अपनी ग्राफ बनाएंगे तो ये हमारा सिंपल सा जो है एरिया बनता है। दिस इज़ आपका y equals to x, right. जो हमारा फंक्शन है वो x के बराबर है। अब ये कहीं पे वन है और ये आपका आगे जाके ये थ्री है, ठीक है ना, यही तो होगा, यही तो होगा। अब मुझसे ये वाले एरिया की गुजारिश करी जा रही थी वैसे तो, तो हमारा जो ओरिजिनल जो limit होता है वो तो बड़े आराम से बता देता है, ठीक है। पर अगर मुझसे ये बोला जा रहा है कि थ्री से वन तक बताओ तो इसका क्या मतलब बना, ठीक है, इस बात का क्या मतलब बना। तो अगर मैं limit की डेफिनेशन से करूँगा, limit की डेफिनेशन से करूँगा तो जो हमारा limit ओरिजिनली बना है पहले हम उसको देख लें। वो ये बोल रहा है कि आप थ्री माइनस वन की जगह पे वन माइनस थ्री करो। देखो ना, बी माइनस ए की जगह पे ए माइनस बी करो, यानी कि क्या आ जाएगा one minus three upon n, total division हो गए। Sigma r equals to one से लेकर के एन तक आ जाएगा। फंक्शन के अंदर अब यहाँ पे ए नहीं आएगा, यहाँ पे बी आएगा, तो यहाँ लिखा जाएगा थ्री प्लस आर के अंदर जो एच है वो क्या है, one minus three by n. तो ये है क्या, ये क्या कर क्या दिया तुमने ये बेसिकली। देख भाई क्या करा हमने बेसिकली, इसको अगर तुम ध्यान से लिखोगे तो ऐसा लिखा लिखा हुआ दिखेगा f minus two r by n sigma r equals to one से लेकर के एन तक। तो जो तुम अपर sum निकाल रहे थे, जैसे ये जो हमने निकाला है ए प्लस आर एच, ये एक्चुअल में क्या था, अगर इनिशियली देखा जाए ये एक्चुअल में क्या था, जब हम यहाँ पे ए अगर यहाँ लिखा होता one plus r into h, h क्या होता हमारा टू बाई एन। जब ये हम करते हैं तो इसका क्या सेंस बनता है, इसका क्या सेंस क्या बनता है, इसका ये सेंस बनता है। जब आप अपर sum निकाल रहे होते हो तो हमारा ये रेक्टेंगल बनता है, फिर ये हमारा दूसरा रेक्टेंगल बनता है, फिर ये तीसरा रेक्टेंगल बनता है एंड सो ऑन, और आखिरी जो हमारा रेक्टेंगल होता है वो ये बनता है, ठीक है। दिस हैपेंस व्हेन हम लेफ्ट से राइट हम जाते हैं। अब ये अभी भी ऐसे ही रहने वाला है, अरे रहेगा तो अभी भी ऐसी ही रहेगा, तो अभी भी ऐसी, राइट। और अच्छा एक चीज़ तो ये हो गई, दूसरा जो ये जो वैल्यूज़ हैं ये भी सब सेम, ये भी सब सेम है, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम क्या हो रही है ये करना, मतलब सर ये समझ नहीं आ पा रहा भैया कि ये आ, ये मतलब ही क्या बना इसका, ए से बी जाने में और ये बी से ए जाने में, इसका सेंस ही समझ नहीं आया मेरे को। तो मेरे हिसाब से तो लॉजिकली सिर्फ छोटे से बड़ा होना चाहिए, बड़े से छोटे का तो कोई सेंस ही नहीं बना, थ्री से वन जाने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो इसका मतलब बस उसका इतना सा है कि जब आप वन से तीन कर रहे हो, ठीक है, तो मतलब सिर्फ इतना सा है कि देख फंक्शनल वैल्यू तो सेम रहने वाली है ना। देखो जैसे यहाँ पे है थ्री प्लस, ये जो चीज़ दिख रही है आपको three minus two r by n, अगर आप इसमें पहला आर इक्वल्स टू वन डालोगे तो ये बन जाएगा three minus two by n. मेरी बात ध्यान से सुनना एकदम, ये जो पॉइंट है इसका और इसके बीच में कितना डिफरेंस है, ये एक्चुअल में क्या है, ये एक्चुअल में टू बाई एन है। तो ये जो पॉइंट है इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, इसको मैं बोल सकता हूँ three minus two by n. पर इसी को ही जो हमारी पहली वाली डेफिनेशन है उससे मैं इसको क्या बोलता था, जब मैं लेफ्ट से राइट जाता था मैं इसको बोलता था one plus टू बाई एन पर क्योंकि हमने यहाँ पर एन माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते थे हम लोग, क्योंकि ये वन से बाद तुम्हें इतने सारे जोड़ने पड़ेंगे तो तुम यहाँ पहुँचोगे। एक तरीका तो ये हो गया कि आप लेफ्ट से राइट जाने का मतलब क्या हो गया कि आप वन में इतने सारे जोड़ रहे हो। दूसरा तरीका क्या हो गया कि मैं राइट से लेफ्ट जा रहा हूँ, यानी कि मैं बड़े से छोटे में जा रहा हूँ, तो उसमें मेरे लिए ये वाला बंदा पहला हो गया कि आपने तीन में से ही दो बाय एन को घटा दिया सीधे सीधे, तो आप ऑब्वियसली इसी वाले पॉइंट पर पहुँच जाओगे सेकंड लास्ट वाले में। बात समझ में आ रही है? जैसे अगर मेरे को ये वाला पॉइंट बताना है तो ये वाला पॉइंट लेफ्ट से तो बहुत सिंपल था, लेफ्ट से ही किसके बराबर है, one plus two by N के। पर अगर आप राइट से आ रहे हैं इस पॉइंट पे तो ये पॉइंट बिल्कुल इसकी तरह एक्ट करेगा, ये क्या बन जाएगा, three minus two by N. पर अब यहाँ पर एक और चीज़ क्या आएगी, ये बेसिकली आपका एन से टर्म हो जाएगा जहाँ तक है, एन या एन माइनस वन जो भी है, मैं अभी सोचने बैठा हूँ उस तरीके से। बात समझ में आ रही है कि राइट टू लेफ्ट से मतलब क्या है? कुछ नहीं मतलब है, बस आप पहले लेफ्ट से राइट जा रहे थे, अब आप राइट से लेफ्ट इसका पूरा एनालिसिस जो है वो कर रहे हो, ठीक है। सो ये माइनस का साइन उस चीज़ को बता रहा है, उस चीज़ को घोषित कर रहा है एक तरीके से। जब आप राइट से लेफ्ट जा रहे हो, यानी कि जब हमने बोला कि थ्री से वन जा रहे हो, तो आप एरिया को इस डायरेक्शन में कैलकुलेट करना चाह रहे हो, ठीक है, कि हम ऐसे कैलकुलेट करेंगे, हम ऐसे नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब किसी बच्चे की गलती होगी, किसी किसी गलती से किसी मैथमेटिशियन ने ऐसा बोल दिया होगा कि अच्छा वन से थ्री कर रहे हैं, थ्री से वन कर दिया तो क्या हो जाएगा। तो लोग अपना दिमाग लगा रहे हैं इस टाइम पे, सारे मैथमेटिशियन जो है वो बैठ करके दिमाग लगा रहे हैं। पहले तो एकदम से आंसर आएगा अनडिफाइंड, ठीक है, कि इस बात का कोई सेंस ही नहीं बनता है, बड़े से छोटे में क्या, क्या सेंस बना। फिर एकदम से किसी बंदे ने बोला होगा कि अगर मैं इस डेफिनेशन को देख रहा हूँ तो यहाँ से तो बस एक बात समझ में आ रही है, भाई यहाँ पे हम सीधे पता है कि ए जो है वो बी से छोटा है, तो अगर ए माइनस बी करोगे तो ये ओवरऑल चीज़ क्या बन गई, नेगेटिव बन गई, राइट। तो यहाँ से ये बात समझ में आ गया कि अगर एक नेगेटिव कॉमन ले लिया जाए इस जगह से, सिर्फ इस जगह से अगर एक नेगेटिव कॉमन ले लिया जाए, so it would be minus B minus A by N. कोई बोलेगा अच्छा तो बेटे ये सिग्मा का क्या सेंस है? मैंने कहा ध्यान से देख, ये जो फंक्शन है ये तो अभी भी सेम है। ओ सॉरी, ये क्या हुआ है ना भाई, ये जो फंक्शन है ये तुमने दूसरी फॉर्म में लिख दिया है, दैट्स इट. भाई तुम राइट टू लेफ्ट जा रहे हो जब, तो तुमने सेम फंक्शन वैल्यूज हैं, सेम फंक्शन वैल्यूज ही ली हैं मैंने अभी भी, पर जो ये जो नोटेशंस हैं वो मैंने राइट से मेजर करी हैं कि three minus two by N, कि राइट हैंड जो राइट एंड पॉइंट है उससे मैं मेजर कर रहा हूँ कि टू बाई एन का दो स्टेप इधर लिया, लेफ्ट साइड से मल्टी माइनस करते जाओ, और जो मेरा लेफ्ट टू राइट होता है उसमें मैं वन के हिसाब से मेजर करता हूँ, दैट्स इट. तो ये जो सिग्मा है ये तो सेम है, बस यहाँ पर एक नेगेटिव साइन आ गया, तो उससे लोगों को समझ में आ गया अच्छा बेटे जो हमारा ए से बी होता है। मैं जान पूछ के इसको बार बार लिखवाना चाह रहा हूँ, ये सब रूल्स तो बहाने हैं, मेरे को तो ये याद करवाना है तुम्हें, सही बात तो ये है टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। तो यहाँ क्या आ गया था, बोलो जल्दी से, B minus A by N sigma R equals to one से लेकर के एन तक, एफ के अंदर ए प्लस आर के अंदर एच, यानी कि B minus A by N, right. यही तो आ गया था, यही आ गया था। तो जब आप limit को घुमा दोगे, बी से ए कर दोगे ना एफ एक्स के अंदर, तो कुछ नहीं हो रहा होगा, सेम टू सेम बनेगा, सेम टू सेम। बस ये B minus A by N की जगह पे यहाँ पे फिर से लिख दो B minus A by N, हालांकि यहाँ आएगा क्या, A minus B by N, तो उसका नेगेटिव साइन यहाँ चला गया। और ये जो सिग्मा लगाई इसको तो मैं एज इट इज कॉपी कर दे रहा हूँ नीचे, क्यों, क्योंकि तुम दूसरे फॉर्म में चाहो तो लिख सकते हो, पर वो चीज़ सेम ही है, है ना। तो मैं इसी चीज़ को यहीं पे ही जो है कॉपी कर दे रहा हूँ।
ठीक है, लो दोबारा कॉपी पेस्ट मार दिया, ठीक है। तो एग्जैक्टली सेम चीज़ बन गया, ठीक है, बस एक नेगेटिव साइन यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया। तो वहाँ से ये रूल बन गया पहली बार कि ए से बी एफ एक्स जो है that is equals to minus of B से ए एफ एक्स, ठीक है। आई होप सो ये रूल भी आपको समझ में आ गया होगा। तो पहला रूल क्या था कि अगर ए टू ए करोगे तो जीरो आएगा, और सेकंड रूल क्या है कि अगर आपने limit को इंटरचेंज कर दिया, ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन इसको बोला जाता है ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन, पर अभी हम इंटीग्रेशन नहीं बोल रहे हैं, अभी हमने यहाँ पे dx नहीं लगाया है तो टेंशन मतलब उसमें भी आएंगे, पर बेसिकली ऐसा हो जाएगा ए से बी, बी से ए, ठीक है, ठीक है, डन है बात। अच्छा, और क्या बोला जा सकता है, तो और एक और बड़ा इंटरेस्टिंग रूल आया, ठीक है, एक और बंदे ने किसी ने ऑब्जर्वेशन करी होगी तो उसने एक और बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ बोली। उसने बोला कि अगर एक फंक्शन दे रखा है, मान ले अभी के लिए कोई सिंपल सा लेते हैं, मानो एक्स का स्क्वायर, ठीक है, और उसका किसी ने integral निकाला, जीरो से नहीं लेता, चलो कुछ किसी और से लेते हैं, मान ले वन से लेकर के फोर तक निकाला उसने, उसका जो integral है वन से फोर तक निकाला, ठीक है। तो अगर एक और integral ले लिया जाए, मान लो थ्री एक्स का स्क्वायर, और इसको भी मैंने वन से फोर तक निकाला, तो इस दो, इन दोनों में क्या डिफरेंस है? बस एक डिफरेंस ये है कि एक्स स्क्वायर को बेसिकली तुमने कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया है। भाई इस वाले फंक्शन में और इस वाले फंक्शन में यही तो डिफरेंस है कि एक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया है। तो जनरल केस में हम क्या बोलेंगे, अगर ये ए से बी है, एक और बना लो ए से बी, अगर यहाँ पे फंक्शन एफ एक्स है तो एक कांस्टेंट से बस मल्टीप्लाई कर दो कांस्टेंट से, that's it, that's the only thing that's happening, right right. तो अगर आप limit की डेफिनेशन में देखें इसको, अगर मैं ऊपर लेकर जाऊँ और limit की डेफिनेशन में यहाँ पर एक सी इंटू एफ एक्स लगा दूँ मैं, बेसिकली इसको मैं अपना नया फंक्शन बोल रहा हूँ एच एक्स, वो किसके बराबर है, सी इंटू एफ एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब, अ, इनिशियली जब आप इसका वो निकाल रहे हो, इनिशियली कह रहा हूँ मतलब कि जब आप इसका, अ, इसके जिसे कहते हैं कि एरिया वो एरिया कह रहा हूँ, अ, integral निकाल रहे हो, तो आप एच एक्स का integral निकाल रहे हो, है ना, एच एक्स का निकाल रहे हो, तो एच एक्स किसके बराबर है, सी इंटू एफ एक्स के, सी इंटू एफ एक्स के। तो एच एक्स का integral के लिए यहाँ तक तो सब कुछ सेम रहेगा, ये तो as it is copy paste हो जाएगा। अब यहाँ पर एफ की जगह पे क्या आएगा, एच आएगा, एफ की जगह पे एच आएगा, फिर एच की जगह पे क्या आ जाएगा, सी इंटू एफ आ जाएगा। अब ये जो सी है ये तो कांस्टेंट है तो ये सिग्मा के बाहर आ जाएगा। अब ये जो सी है ये तो कांस्टेंट है तो ये limit के भी बाहर आ जाएगा। बेसिकली ये पूरी चीज़ के बाहर आ गया। और ये जो आपके सामने लिखा हुआ है इसी को हम क्या बोलते हैं, ए से बी एफ एक्स। मतलब क्या हुआ कि सी आपका इस पूरे उसके बाहर आ गया। तो ये उसने रूल दिया, ये उसने रूल दिया कि, अ, अगर, अगर, अ, हम वन से फोर तक एक्स स्क्वायर का एरिया निकाल रहे हैं तो, अ, जब आप इसको limit के तरीके से करोगे ना, पूरे limit limit निकाल के, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में किया था, तो इसका आंसर पता क्या आएगा, अ, इसका आंसर आएगा, अ, हाँ, इसका आंसर आएगा सिक्सटी थ्री बाय थ्री आएगा इसका आंसर, बेसिकली ट्वेंटी वन आएगा। I hope so I am not wrong, मैंने ऐसी फालतू में ओवरऑल कर दिया। तो मान लो इसका आंसर ट्वेंटी वन आ गया। तो अब इस वाले का आंसर कितना आएगा, उसके हिसाब से ये जो थ्री है ना, ये तो कांस्टेंट है, ये तो बाहर चला गया सिंपल सा, ये थ्री जो है ये बाहर आ जाएगा, तो ये अभी भी पूरा का पूरा सेम ही है। तो फाइनल आंसर कितना हो गया, थ्री मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी वन। तो उसने ये रूल दिया कि अगर ए से बी है और यहाँ पर एक कांस्टेंट से फंक्शन को मल्टीप्लाई कर दिया गया है तो ये कांस्टेंट जो है ये बाहर आ जाता है। कितने लोग समझ गए इस चीज़ को?
ठीक है, फिर एक और बंदा आया, उसने इसका थोड़ा ग्राफिकली इसको समझाया कि ग्राफिकली भी ट्रू है, क्योंकि अगर मेरे पास ये वाला फंक्शन है, ठीक है, इसको दूसरे कलर से शो कर देता हूँ, ठीक है भाई, ये हमारा जो एक्स स्क्वायर का ग्राफ होता है वो कुछ इस तरीके से जाता है, सही कह रहा हूँ? अरे इतना बुरा ग्राफ, एक मिनट थोड़ा सा तो अच्छा बना लो, आ, ये right, this is the perfect one. So this is x का स्क्वायर। तो उस टाइम तक पता है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ ये सब चीज़ें भी ढंग से बनी नहीं थी टू बी ऑनेस्ट। तो थ्री एक्स स्क्वायर का ग्राफ जो होगा वो कैसा बनेगा? अच्छा आइडियली सोचो उसका ग्राफ कैसा बनेगा। अगर ये हमारा वन है और ये हमारा फोर है, ठीक है, तो वन से फोर तक का एरिया तो ये हो गया, मतलब थोड़ा मैं सही से बनाऊँ तो थोड़ा ऐसा बनेगा, राइट, इस टाइप से। तो दिस इज़ द एरिया, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला है ये क्या बोल रहा है कि एरिया जो है वो थ्री, अगर यहाँ पे इसका ये जो कांस्टेंट है तुमने कौन से कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया था यहाँ पर, थ्री से मल्टीप्लाई किया था, थ्री एक्स का स्क्वायर। तो जो एरिया है, ये जो ऑरेंज कलर का एरिया, इसका थ्री टाइम्स हो जाएगा। सोच के देखो, इसका ये जो है ये थ्री टाइम्स हो जाएगा। तो थ्री एक्स स्क्वायर में क्या हो रहा है ना, थ्री एक्स स्क्वायर में क्या होगा, इसको पहले इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। तो थ्री एक्स स्क्वायर से क्या होता है कि बेसिकली ये जो ग्राफ है ये और भी ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है इस तरीके से, ये नहीं मतलब स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी, मतलब सुकड़ जाता है बेसिकली, ठीक है, समझ रहे हो बात को, सुकड़ जाता है। जिसने ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ रखा है वो समझ गया होगा, ठीक है। तो अगर ऐसे करके सुकड़ गया, अगर ऐसे करके ग्राफ सुकड़ गया, और अब आप अगर वन से फोर तक एरिया बनाओगे तो ये तो पूरा ऐसे आएगा और ये पूरा ऐसे आएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो अब जो आपका जो एरिया बनेगा वो ये होगा, ओ सॉरी, ये पूरा का पूरा, ठीक है, ये जो पिंक कलर से बना है, तो आप देख रहे हो ये जो ऑरेंज कलर का एरिया इतना तो उसने ले लिया और ये एक्स्ट्रा एरिया भी आ गया, तो एक्स्ट्रा एरिया आएगा ही आएगा। That was the main thing, मैं सही से समझा नहीं पाया इसको मतलब ग्राफिकली, पर आई गेस फील आ गया होगा क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो एरिया जो है वो ज़्यादा कवर करेगा, ठीक है। इसके लिए मेरे पास एक और एग्जाम्पल भी है, रुक जाओ। तो जैसे ये है, ठीक है, कि किसी ने बोल दिया टू एक्स माइनस फाइव का integral बताओ जीरो से थ्री तक, तो तुम क्या बनाओगे जीरो से थ्री तक, ये तुम्हारा ग्राफ हो गया टू एक्स माइनस फाइव का, तो इस तरह से ट्राइंगल आ गया, ठीक है। तो वैसे तो ऑब्वियसली मैं limit वाली डेफिनेशन यूज़ कर सकता हूँ, पर क्योंकि यहाँ पे ट्राइंगल आ गया है तो इस ट्राइंगल का एरिया मैं डायरेक्टली भी बता सकता हूँ। सो दिस इज़ थ्री, ठीक है, और इसमें थ्री डालना कितना आएगा, वन आ गया। सो यहाँ पे ये वन है, यानी कि ये जो पूरी हाइट है इसकी वो वन है, दिस इज़ बेसिकली वन, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, one by two base into height, ठीक है ना। So final answer is three by two, perfect. अब मैं एक और नया integral बता रहा हूँ, जीरो से थ्री तक टू एक्स माइनस फाइव है, इसको आप मान लो, चलो इसको मल्टीप्लाई कर दो आप, चलो सिंपल टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा फोर एक्स माइनस टेन, ठीक है। चलो भाई सेम एरिया, अब बताओ तो अब क्या होगा ना, आ, ये जो सेम लाइन है, ये जो आपको सेम लाइन दिख रही थी, ये इसकी एक तरीके से आपने इसको और भी ज़्यादा ऐसा कर दिया, ठीक है। लेकिन अब, अब मैं इसको पूरा थोड़ा बड़ा बना देता हूँ ऐसे करके, यस, ठीक है ना। पर अभी भी अगर आपने नोटिस किया हो तो थ्री के तो अभी भी यही वाली लाइन बनेगी ना ऐसे करके, समझ रहे हो बात को, ठीक है ना। तो उतने में तो उसने सिर्फ इतना सा एरिया कवर किया था, पर अब ये कितना एरिया कवर करने वाली है, अब ये वाला एरिया तो पूरा कवर करेगी, ठीक है, और साथ में ये पूरा का पूरा एरिया कवर होने वाला है। तो क्लियरली आपका जो एरिया है वो इंक्रीज़ कर गया, ठीक है, तो ऑब्वियसली इंक्रीज़ कर गया, और आप निकाल भी सकते हो, जैसे ये थ्री है और अगर आप फोर एक्स माइनस टेन में थ्री डालोगे तो it is twelve minus ten. अच्छा इतना बड़ा भी नहीं है ये एक्चुअल में, ये शायद टू है, सिंपल है, थ्री डालेंगे इसके अंदर तो थ्री इंटू फोर, हाँ या सो ये पूरी चीज़ जो है ना, दिस इज़ टू, थोड़ा सा स्केलिंग में डिफरेंस हो गया। सो अब अगर आप इसका एरिया बनाओगे it would be one by two into base कितना हो गया टू, और हाइट अभी भी कितनी है थ्री, सो फाइनल आंसर कितना आ गया टू और टू कट गया, answer is three. Clearly three by two, और ये उसका क्या है, ये उसका डबल है। क्यों हुआ डबल? क्योंकि हमारा जो कांस्टेंट था जो कि यहाँ से कॉमन लिया जा सकता है दैट इज टू, तो एरिया भी टू टाइम्स हो गया। That is the graphical intuition. बाकी ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीका था समझाने का, limit वाले तरीके से जैसे हमने समझा, ठीक है। तो ये कुछ ऑब्जर्वेशन थी जो किसी ने लिखी होगी, ठीक है। फिर एक और ऑब्जर्वेशन करी किसी ने, चौथा ऑब्जर्वेशन और क्या थी, जैसे इसको तो हमने समझ में आ गया होगा कि कांस्टेंट बाहर आ जाता है निकल के, ठीक है। फिर एक बंदे ने बोला कि जैसे कि अगर एक फंक्शन है, उसको मैं एच एक्स से शो कर देते हैं, ठीक है, जो कि किन्हीं दो फंक्शंस का समेशन है, जैसे f x plus g x, for example जैसे मानो किसी ने बोल दिया एक्स प्लस साइन एक्स, ठीक है, इस टाइप की चीज़ है, एच एक्स आपका इस टाइप का फंक्शन है, ठीक है। तो अगर आप integral निकाल रहे हो ए से बी तक ऑफ एच एक्स, ठीक है ना, सो दैट इज़ कि आप ए से बी निकाल रहे हो of f x plus g x, यही तो मतलब बना इस बात का, सही कह रहे हैं एकदम तुम, कोई गलत बात नहीं है उसमें, ठीक है। तो कितने लोग ये समझ गए कि अगर हम limit की डेफिनेशन के हिसाब से इसको रखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि वेल अगर मैं इसको limit की डेफिनेशन में लिखूंगा, limit n tends to infinity और हमारा एच बाहर आ गया, शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ उसको, ठीक है, आर इक्वल्स टू वन से लेकर के एन तक एफ के अंदर ए प्लस आर एच, यही तो होता है, यही तो होता है। थोड़ी देर के लिए ए प्लस आर एच को आप कुछ बोल दो, मानो इसको थोड़ी देर के लिए सी बोल देते हैं, ठीक है, सी आर बोल देते हैं शॉर्ट फॉर्म के लिए, ठीक है, जैसे कि हम जल्दी से लिख पाएँ इसको, ठीक है, ओके। सो ये हमारी जनरल डेफिनेशन होती है। यहाँ पे फिलहाल हमारे पास फंक्शन में एच एक्स दे रखा है, तो ये हमारी डेफिनेशन है ए से बी ऑफ एच एक्स, ये इसके बराबर होगा, यहाँ पे एच सी आर आ जाएगा। अच्छा, अब कंफ्यूज हो जाएंगे लोग एच से और इस वाले एच से, तो मान लीजिए इस फंक्शन को मैं एच नहीं बोलता हूँ वरना कंफ्यूजन हो जाएगी तुम्हें। तो जो हमारा इनिशियल फंक्शन था ना भाई, जिसको हमने ऐसा बोला था, ये एच नहीं है, मान लो ये है, चलो क्यू के बराबर है, ठीक है, क्यू एक्स है, ये क्यू एक्स है f x plus g x के बराबर। तो अगर आप क्यू एक्स का इंटीग्रेशन लोगे, integral निकालोगे, तो it will be like this, right, ऐसी तो बनेगा। अब क्यू सी आर जो है, ये जो क्यू सी आर है एक्चुअल में किसके बराबर होगा, F C R plus g C R के। कितने लोग समझ गए, कितने लोग समझ गए? अब जो सिग्मा है वो भी टूट जाएगा, ये कितने लोगों को समझ में आ गया कि सिग्मा जो है वो टूट जाता है, है ना। तो सिग्मा जो है वो टूट जाएगा, तो सिग्मा टूटने के बाद क्या करेगा, सिग्मा पहले तो एफ सी आर पे आएगा और फिर सिग्मा जी सी आर पे आएगा, सही कह रहा हूँ मैं एकदम। फिर limit जो है वो भी टूट जाती है, तो limit भी टूट जाएगी। पहले तो limit आएगी एच सिग्मा एफ के ऊपर, ठीक है, और फिर limit आएगी, आ, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, ठीक है ना, एच सिग्मा जी के ऊपर। Now this thing right here is equivalent of saying A से बी तक एफ़ एक्स का integral plus this thing is equal of a से बी जी एक्स का integral. कितने लोगों को मज़ा आया सुन के ये क्या इसमें हुआ है बेसिकली, ठीक है ना। सो, इसकी जो फाइनल डेफिनेशन बनी, अच्छा यहाँ पे अगर मैं माइनस भी लगाया था तब भी सेम ही होता ना, है ना। अगर यहाँ पे ये माइनस होता तो यहाँ पे प्लस ना होकर के माइनस होता तो integral तो सॉरी सिग्मा आपका माइनस पे भी टूट जाता, फिर limit भी आपका माइनस पे टूट जाता, तो ये माइनस के लिए भी उतना ही सच है, ठीक है। तो फाइनल रूल उसने मुझे क्या दिया, उसने ये बोला कि अगर ए से बी तक एक फंक्शन दे रखा है, कोई भी फंक्शन, इसको उसने ऐसे शो किया कि f x plus minus g, जब मैं बोला हूँ उसने ऐसा शो किया तो ये मिक्स्ड मैथमेटिशियंस हैं, हमें नहीं पता ये किसने बोला है, सिर्फ लेबनीज ने बोला है, न्यूटन ने बोला है, किसी और मैथमेटिशियन ने बोला है, मैं तो डायरेक्टली बोल देता हूँ मैथमेटिशियंस ने बोला है, ठीक है। तो ये चीज़ उसने क्या बोला, उसने ऐसे बोल दिया इसको ए से बी एफ एक्स, ठीक है, फिर प्लस माइनस ये हो गया ए से बी जी एक्स, ठीक है। तो ये एक प्रॉपर्टी निकल के आई, ठीक है ना, ये एक आइडेंटिटी या फिर आइडेंटिटी नहीं मतलब एक रूल टाइप का निकल के आया कि अच्छा ये बात भी यहाँ पे सच हो जाती है, ठीक है, ठीक है। अच्छा फिर ना हमारे वो वाले लो-, लोग आ गए, उन्होंने बोला कि यार अरे यार ये जो थर्ड रूल है और ये जो फोर्थ रूल है इनको तो मिलाया जा सकता है, इनफैक्ट हम डायरेक्टली एक लीनियर प्रॉपर्टी यहाँ पे स्थापित कर सकते हैं। उसने ये बोला कि अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ ए से बी, कोई एक कांस्टेंट ले लेते हैं सी वन और वो हम एफ एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पे प्लस ले लो या माइनस ले लो, और एक दूसरा constant c two g x ले लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए सी वन एफ एक्स को तुम एक नया फंक्शन बोल दो, कोई भी नया फंक्शन बोल दो, मान लो तुमने इसको बोल दिया एच एक्स और इस पूरे को तुमने बोल दिया क्यू एक्स, तो ये तो ऐसे लिखा हुआ है h x plus minus q x, तो इस वाली आइडेंटिटी से डायरेक्टली ये कैसे टूट जाएगा, ए से बी फिर प्लस माइनस ए से बी, यहाँ क्या आएगा एच एक्स, यहाँ क्या आएगा क्यू एक्स, और फिर तुम एच एक्स और क्यू एक्स को खोल के लिख देना, दैट्स इट। समझ में आ गई बात, फीलिंग समझ में आ गई क्या हो रहा है इसके अंदर, कि, अ, ये जो कॉन्स्टेंट्स हैं ये बाहर आ जाएंगे, सी वन बाहर आ जाएगा, यहाँ पे ये सी टू बाहर आ जाएगा, और ये एफ एक्स और ये जी एक्स। बेसिकली एक तरीके से बिल्कुल आई होप सो, अ, इंट्यूटिवली हर चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। जो limit की डेफिनेशन है वो है ऐसी, है ही ऐसी, ठीक है। तो ये तो हमारा पूरा इसका जो है डेरिवेशन टाइप का हो गया, पर अगर आप इसका इंट्यूशन से जानना चाहोगे तो मेरे हिसाब से, अ, जो है ज़्यादा बढ़िया रहेगा। जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल से शो करूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। तो, अम, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मान लो तुम्हारे पास है x प्लस साइन एक्स, ठीक है, और, अ, ये आपका एक्स का ग्राफ हो गया और ये हमारा ऐसे करके साइन एक्स का ग्राफ जाता है। तो मान लो हमने यहाँ से इतने से लेकर के इतने तक का मुझे एरिया निकालना है, ठीक है, तो ये इसका पूरा जाता है। जो एक्चुअल, अ, जो हमारा ग्राफ बनता है एक्स प्लस साइन एक्स का, वो आई गेस मुझे याद भी नहीं आ रहा कैसा बनता है। बेसिकली वो इन दोनों का समेशन करते हुए कुछ ऐसा बनेगा, जहाँ तक मुझे याद आ पा रहा है कुछ ऐसा बनता है शायद, ऐसे करके ना, ऐसे करके कुछ शायद ग्राफ बनता है एक्स प्लस साइन एक्स का, ठीक है। सो, सो क्लियरली मुझे दिख रहा है ये जो ऑरेंज कलर का जो ग्राफ बना है, इसका जो हमारा ये जो पूरा रिक्वायर्ड एरिया वो ये है राइट ये तो पूरा रिक्वायर्ड एरिया है। पर अगर आप इसको देखोगे एक्स प्लस साइन एक्स तो एक्स के नीचे कितना एरिया है? एक्स के नीचे ये पूरा एरिया है। इतना एरिया तो एक्स के नीचे हो गया, ठीक है? फिर ये जो आपको गोल वाला लोब दिख रहा है, इसके नीचे ये वाला एरिया तो इन दोनों को अगर आप sum करोगे ना तो वैसे मैंने जो ग्राफ बनाया है वो स्केलिंग के हिसाब से नहीं है, पर अगर आप स्केलिंग के हिसाब से बनाएँगे तो ये पूरा का पूरा आपका इतना ही बन जाएगा। समझ में आ गई? फील आ गई कि इस ये वाला ट्रेपीजियम प्लस ये वाला एरिया इसको प्लस कर दोगे, इन दोनों को जोड़ दोगे तो ये पूरा एरिया आपको जो है मिल जाएगा। That is simply what it is saying जो हमारा ये जो फॉर्मूला है ना, ये जो ऊपर वाला फॉर्मूला है that is simply what it is saying trying to say ठीक? I guess ये भी समझ में आ गया होगा। अब फिर एक और ऑब्जर्वेशन चल रही है अभी तो सिंपल ठीक है? तो फिफ्थ लेवल पे एक और रूल निकाला गया। वो क्या था? जैसे किसी ने बोला कि हम ऐसे करके दे रखा है। कोई भी ऐसे करके ग्राफ बना दिया किसी ने, और ये ए है वही हमारा, और ये हमारा जिसे कहते हैं ये हमारा बी है। अब बीच में कोई पॉइंट है सी ठीक है? और मान लीजिए हमने ऐसे ले लिया। तो किसी ने बोला कि अगर मुझे ये integral दे रखा है सिग्मा ए से लेकर के बी तक और एफ़ एक्स ठीक है, ये दे रखा है तो क्या मैं क्या मैं मतलब काफ़ी इंट्यूशन वाइज ये समझ में आता है कि मैं क्या limit को ऐसे ब्रेक कर सकता हूँ कि मैं ए से सी तक ले जाऊँ और फिर मैं सी से बी तक ले जाऊँ। मतलब क्या हुआ इसका कि पहले तो तुमने ए से सी तक का, देखो हमसे ओरिजिनली क्या बोला जा रहा है कि तुमने पहले पूरे का एरिया निकाला, ठीक है, इसका और इसका, ठीक है, ये पूरा ऑरेंज कलर का एरिया हो गया। तो जो सिंपल मैथमेटिशियन जो है वो क्या आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं, वो ये है कि पहले हम क्या करते हैं ना, पहले हम ए से सी तक का एरिया निकाल लेते हैं, फिर हम सी से बी तक का एरिया निकाल लेते हैं, तो बात तो एक ही है। मैंने कहा बिल्कुल सही कह रहे हो, है ना। तो बस ये एक रूल बन गया कि हाँ ठीक है, हम limit को ब्रेक कर सकते हैं। और इनफैक्ट एक ही बार क्यों ब्रेक करना है, ठीक है ना, एक ही बार क्यों ब्रेक करना है, हम तो कह रहे हैं तुम सौ बार ब्रेक करो, मतलब क्या कि ए से बी में, ए से बी में तुम चाहो तो कितनी बार चाहे उतनी बार ब्रेक कर लो, है ना। ए से लेकर के तुमने मानो एन वन, ठीक है, ऐसे करा, फिर एन वन से लेकर के एन टू तक कर दिया, फिर एन टू से लेकर के एन थ्री तक कर दिया। समझ रहे हो बात को? करते जाओ करते जाओ, कौन रोक रहा है, कौन रोक रहा है, करते जाओ, ठीक है। और आखिरी में बस जो आखिरी वाला एन होगा, मान लेते हैं एन हंड्रेड है कोई भी, तुमने हंड्रेड बार कर दिया, हाँ एन हंड्रेड से लेकर के बी तक, वो आपका ऐसे करके ये आपका complete हो जाएगा। तो वो तो कॉमन सेंस है, समझ में आ गया होगा। तो एक six point basically kind of conceptual question है जो आपको समझने हैं, ठीक है। तो जैसे कि ये आपका ग्राफ दे रखा है, ये फंक्शन एफ एक्स है, ठीक है, और हमें बताया कि अगर आप इसको निकालेंगे तो इसका ए वन एरिया आएगा, ठीक है, ये जो एरिया आएगा, मान लो ये सौ आ गया, तो सौ को मैंने ए वन बोल दिया, ठीक है। तो ए से बी अगर आप निकाल रहे हो एफ एक्स को, तो इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से बताओ। इसका आंसर आएगा सिंपल ए वन के बराबर हो जाएगा। अगर मैं बी से ए निकाल रहा हूँ, अभी मैंने ए से बी निकाला था लेफ्ट टू राइट, छोटे से बड़ा, अब मैं निकाल रहा हूँ बी से, यानी कि बड़े से छोटा, यानी कि राइट टू लेफ्ट। उस पर्टिकुलर सिनेरियो में इस सेम क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, माइनस ए वन, ठीक है। क्या ये बात क्लियर हो गई? ओके, अच्छा अच्छा, अब ज़रा थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, ध्यान से देखना। अब मैं एक्स, एक्स एक्सिस के नीचे चला गया, ठीक है ना, और ये ए है और ये बी है, ओके परफेक्ट। फिर से वही, इसको मान लो तुम बोल दो ए टू, उससे फ़र्क नहीं पड़ रहा वैसे। अब अगर मैं बोल रहा हूँ कि अच्छा ये फंक्शन हमारा वही एफ एक्स ही है, तो ए से बी जा रहे हैं हम लोग और एफ एक्स ये हमारा फंक्शन है, ठीक है।
तो अब ये किसके बराबर होगा? ए टू तो मतलब जैसे इसको मैंने बोल दिया हंड्रेड स्क्वायर यूनिट्स, तो integral का आंसर कितना आएगा? माइनस हंड्रेड आएगा ना, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? माइनस ए टू हो जाएगा। कितने लोग ये समझ गए? कितने लोग ये समझ गए? पता ये याद आ रहा है तुमको? क्यों आ रहा था ये बताओ? क्योंकि जो फंक्शन की वैल्यूज़ हैं, यानी कि F A, F A plus H, ये सब आपकी क्या है? ये सब आपकी नेगेटिव वैल्यूज़ हैं। इस वजह से ओवरऑल जो, जो integral जो है, जो limit है वो नेगेटिव आ रही है। पर हम उसका नेगेटिव कर देते हैं और बोलते हैं एरिया तो अभी भी पॉजिटिव है, पर हाँ integral जो होता है वो तो अभी भी नेगेटिव ही होता है। पर अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है। अगर मैं बोलूँ बी से ए, यानी कि बड़े से छोटा ऑफ एफ एक्स, अब बताओ अब क्या आंसर आएगा? क्योंकि अभी तक तो आपने ए से बी में बोल दिया कि नेगेटिव था, अगर आप बी से ए जा रहे हो ऐसे, ठीक है ना, बी से ए जा रहे हो, तो अब इसका आंसर क्या आएगा? देखो बी से ए जाने की वजह से जो हमारा इंटरवल है वो B minus A by N की वजह से क्या हो जाएगा? A minus B by N. तो एक नेगेटिव तो इधर से आ गया, राइट, और एक हमारा नेगेटिव किसकी वजह से आएगा? जो मैंने अभी समझाया था। देखो ध्यान से समझते हैं इस चीज़ को। जो हमारा sum निकालते हैं, sum ऑफ रेक्टेंगल्स, वो क्या होता है? इस टाइप से हम लोग निकालते हैं, right, H into F A plus H plus F A plus two H into H. हर बार हम यही कर रहे होते हैं, है ना। तो अब यहाँ पर जो हमारी गड़बड़ हो रही है वो क्या है? ये जो एच था ये ओरिजिनली था B minus A by N, पर जब हम राइट टू लेफ्ट निकालते हैं तो ये हो जाता है A minus B by N, है ना, क्योंकि हम लोग जो राइट मोस्ट पॉइंट होता है उसके रिस्पेक्ट में निकाल रहे होते हैं। That is the only difference, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें, ठीक है। So this is also negative, ये तो नेगेटिव हो गया, और ये तो है ही नेगेटिव क्योंकि फंक्शन की तो वैल्यू ही नेगेटिव है। तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव, अब आपका आंसर कितना आ गया? पॉजिटिव, ठीक है। जब आप लेफ्ट टू राइट जा रहे होते हो ना, उस वाले सिचुएशन में ये पॉजिटिव होता था, तो ओवरऑल ये आपका नेगेटिव आता था, इसलिए ओवरऑल integral नेगेटिव आ जाता था। जब भी एक्स एक्सिस के नीचे जब ग्राफ होता था तो उस केस में जो integral होता था वो नेगेटिव आता था। पर अब क्या होगा, आएगा तो अभी भी नेगेटिव ही, लेकिन जस्ट बिकॉज कि इसका एच एच भी नेगेटिव हो गया, इस वजह से इनका ओवरऑल जो मल्टीप्लिकेशन है वो पॉजिटिव हो गया, because minus minus is plus. वैसे क्यों होता है माइनस माइनस प्लस? आ, ये तो नंबर सिस्टम्स का पूरा खेल है, माइनस माइनस प्लस क्यों होता है, पर फिलहाल जैसा भी है। तो अब इसका integral का एरिया कितना आएगा? ए टू, ठीक है। कितने लोग समझ गए? ठीक है, ठीक है, आई गेस कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। ओके, तो अगर अब मैं इनको कोलैबोरेशन कर दूं, इनका इनको मिला दूं पकड़ के, तो आप कंफ्यूज मत हो जाना। जैसे कि मान लिया मैंने ऐसा ग्राफ बना दिया, ठीक है, ये लो, यहाँ तक ऐसा ग्राफ बनाया मैंने, ये ए वन है, इतना एरिया जो है दैट इज़ ए वन, ठीक है, and this is A two and this is A three, okay, ये ए है और ये वही बी है, और ये आपका फंक्शन एफ एक्स है। चलो भाई शुरू हो जाओ, ए से लेकर के बी तक का मेरे को एफ एक्स का बताओ कि इसका आंसर कितना आएगा, और ए से और सॉरी बी से लेकर के ए तक का आंसर बताओ एफ एक्स में, ये आंसर कितना आएगा। सो ए से बी में आंसर कितना आ रहा है भाई, ए वन आपका सिंपल पॉजिटिव है, है ना, आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हो पहली बात तो, और अब आप एक्सेस हो तो ए वन पॉजिटिव हो गया, ए टू आपका नेगेटिव हो जाएगा, इसलिए हम पहले ए थ्री लिख देते हैं क्योंकि वो भी अबव है तो पॉजिटिव, और minus A two, so that is the final thing. अच्छा, जब आप बी से ए जाओगे, जब आप बी से ए जाएंगे तो क्या होगा? तो हमने देखा था नीचे वाला बंदा तो पॉजिटिव हो जाएगा और ऊपर वाले दोनों बंदे नेगेटिव हो जाएंगे, तो उल्टा हो जाएगा। तो यहाँ क्या आएगा, A two minus A one minus A three. ये बात यहाँ से भी फॉलो होती है कि ये दोनों एक दूसरे के नेगेटिव होते हैं, तो वहाँ से तो डायरेक्टली फॉलो होती ही है। ठीक है, आई गेस, अ, समझ में आ गया होगा। Okay perfect. So this was the six point कि बेसिकली फ़र्क पड़ता है कि ऑर्डर क्या है, अ, आपके इंटीग्रल्स पे, लोअर limit और अपर limit का क्या ऑर्डर है, और फंक्शन आपका अबव दी एक्सिस है, बिलो दी एक्सिस है, उससे फ़र्क पड़ता है। ठीक है, वो आपने यहाँ पे अच्छे से नोटिस कर ही लिया है, उसमें कोई बात नहीं है। बाकी अभी ये सब चीज़ें ना कंसेप्चुअल बातें चल रही हैं बेसिकली, पर जैसे ही जब हम थोड़ा एग्जाम्पल वाले फॉर्मेट में आएंगे उसमें मैं पता क्यों नहीं आना चाह रहा हूँ, उसका एक रीज़न है। ये भैया बार बार ये limit निकालना ना, ये इतना आसान काम नहीं है। मतलब ये बार बार limit निकालना बहुत ही दिमाग खराब करेगा तुम्हारा। इतनी बार limit कौन निकालेगा यार, ये तो बहुत टफ चीज़ है, मतलब टफ मतलब बहुत लेंदी चीज़ है, बहुत बोरिंग चीज़ है यार, इतनी बार कौन limit निकालेगा। कंसेप्चुअली तो बहुत मज़ा आया रेक्टेंगल के तरीके से निकालने का, पर बार बार कौन करेगा ये, राइट। तो उसी चीज़ को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए, जैसा, जैसा कि मैंने बोला था कि ये जो integral है हमारे पास ए बी एफ एक्स, इसके तीन तरीके हैं एक्चुअल में। एक तरीका क्या हो गया, आपने सिंपल एरिया की नॉलेज से हमने किया इसको, एरिया के जो हमारे फॉर्मूले हैं, है ना, जितने भी हमें आते हैं उसका हमने इस्तेमाल कर लिया। दूसरा तरीका क्या हो गया कि हमने limit का जो हमारा फॉर्मूला जो हमारा बना है वो हमने यूज़ कर लिया। तीसरा तरीका जो है, ठीक है, जो इन दोनों का कहते हैं ना ख़त्म कर देगा इनको बिल्कुल ही, इतने आराम से आप निकाल के निकल जाओगे कि आपको यार मज़ा आ गया। ठीक है, वो अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कवर करने वाले हैं कि वो क्या है, कैसे सोचा गया, कैसे बना। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कवरी है। पर ये आपका एपिसोड कौन सा है, ये शायद एपिसोड 44 है ना, ये वाला एपिसोड। तो इसके बाद वाला जो एपिसोड 45 आएगा उसमें नहीं होगा ये तीसरा तरीका, एपिसोड 46 में होगा। ठीक है, एपिसोड 45 जो होगा ना उसमें मेरे को थोड़ा और अभी, अ, वो देना है कि प्रैक्टिकल सेंस में, जैसे न्यूटन जो थे आपके, उन्होंने जो वो, अ, ये जैसे जो हम लोग फिजिक्स पढ़ते हैं, फिजिक्स, तो फिजिक्स के अंदर सब लोगों ने integral का साइन देख रखा है ऑलरेडी, तो थोड़ा मुझे उससे रिलेशन दिखाना है कि तीन चीज़ें होती है ना बेसिकली, डिस्टेंस है और वेलोसिटी है। तो जो हमारा पूरा derivative था उसमें हमने क्या किया था, हम डिस्टेंस से वेलोसिटी निकालना चाह रहे थे, डिस्टेंस और टाइम की इन्फॉर्मेशन से वेलोसिटी निकालना चाह रहे थे। अब हम देखेंगे अगर हमारे पास वेलोसिटी और टाइम है तो उससे हम डिस्टेंस तक कैसे पहुंचेंगे, ठीक है ना। तो वो और उसी से, उसी से जो हमने ये पूरा पढ़ा है ना, जो प्रीवियस लेक्चर के अंदर जो हमने पूरा पढ़ा है कि ऐसे रेक्टेंगल बनाने पड़ते हैं ऐसे करके, ये आइडिया मैं तुम्हें इसकी इतनी नेक्स्ट लेवल फील दिलवाने वाला हूँ इसके थ्रू, डिस्टेंस और वेलोसिटी के थ्रू। तो तुम्हें एक मिनट में समझ में आ जाएगा, अच्छा बेटे इंटीग्रल्स और ये सब चीज़ें यहाँ से ऐसे लिंक्ड हो रही थी। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर बिल्कुल भूलना, एपिसोड 45, उसमें हम डिस्टेंस और वेलोसिटी को लिंक करने वाले हैं, तो आपको फिजिकली आइडिया हो जाएगा और नेगेटिव एरिया का भी मतलब समझ में आएगा। जो नेगेटिव अभी आपको समझ में थोड़ा कम आ रहा होगा कि ठीक है एल्जेब्रिकली तो समझ में आ गया है नेगेटिव का, पर सिग्निफिकेंस ही क्या है इस चीज़ का कि नेगेटिव कर दिया तुमने किसी चीज़ को, integral की वैल्यू नेगेटिव आ गई, उस बात का सेंस क्या बनता है।
ठीक है, तो वो भी आपको नेक्स्ट लेक्चर में समझ में आएगा। उसका कहीं ना कहीं लेना देना है डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट के साथ। एनीवेज वो हम अब अगली वाली में देख लेंगे। ठीक है, तो ये जो तीसरा मेथड है ये एपिसोड 46 में आएगा, इसको बोला जाएगा फंडामेंटल थ्योरम ऑफ calculus. ओहो हो, स्पॉइलर, स्पॉइलर कहते हैं इसको, स्पॉइलर। ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको एक्चुअल में समझ में आएगा कि इसका क्या क्रांतिकारी तरीका हमारे पास है। ठीक है, तो बढ़िया है। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, फटाफट से जल्दी वाली समरी बता दो मेरे को, बढ़िया वाली। ठीक है, अब मैं प्रीवियस वाली के तो नहीं बता रहा हूँ, अभी आज हमने क्या क्या पढ़ लिया, तो एक हमने पढ़ लिया वही आपका एफ एक्स ए से लेकर के बी तक। अब मैं समरी बना रहा हूँ तो उससे पहले मैं एक और चीज़ बता ही देता हूँ लगे हाथ। तो देखो लेबनीज जो थे ना, उन्होंने बोला कि यार ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रोसेस है पूरा कि हम एक पहले क्या कहते हैं इसको, एक फंक्शन लेते हैं एफ एक्स नाम से, ठीक है, फिर हम कोई दो पॉइंट ले लेते हैं ए और बी, ठीक है ना, तो ये ए आ गया और ये बी आ गया, और फिर हम इसके कुछ हिस्से कर देते हैं, है ना, हम कुछ हिस्से कर देते हैं, जिसको मैंने बोला था कि हम इसके एन इक्वल हिस्से करते हैं, राइट, तो इसके हम एन इक्वल हिस्से कर देते हैं और फिर हम ये रेक्टेंगल्स बनाते हैं। तो उन्होंने बोला एक रेक्टेंगल का ये जो एरिया ये क्या है, ये जो विड्थ तुमने बोली है जिसको हम तो एच बोल रहे हैं अभी फिलहाल, ठीक है, और ये क्या है, ये फंक्शन की वैल्यू है, ठीक है ना, यही तो फंक्शन की वैल्यू है, ये ए पर एफ ए है, उसके बाद एफ ए प्लस एच है एंड सो ऑन, राइट। तो हमारे हिसाब से तो जो इसका, जो हमारे हिसाब से बन जाता है एरिया, वो तो हम ऐसे बोल देते हैं ना कि वही एच और ये आपका, चलो एफ सी आर बोल देता हूँ शॉर्ट फॉर्म के लिए, आर इक्वल्स टू वन से लेकर के एन तक चला जाता है। ये हमारा एग्जैक्ट एरिया तो नहीं होता है, सॉरी, यहाँ पे हम अपनी limit लगा देते हैं, limit n tends to infinity, हम बोल देते हैं ये हमारा एग्जैक्ट एरिया होगा। लेबनीज ने बोला बिल्कुल सही कह रहे हो, यही सही एरिया है इसका, पर उन्होंने अपना खुद का एक नोटेशन बनाई। नोटेशन समझ रहे हो, नोटेशन में और एक्चुअल कंसेप्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ये एक्चुअल कंसेप्ट है। नोटेशन ने क्या बोला, नोटेशन ने बोला यहाँ तक तो ठीक है कि हम एक फंक्शन एफ एक्स है और उसको हम ए से बी तक निकाल रहे हैं। इसकी जगह उन्होंने इसको इस तरीके से पुट किया जैसे कि बच्चों को जल्दी समझ में आ जाए कि अगर आप इस नोटेशन को देखेंगे तो उन्होंने बोला कि ऐसे मान लो कि भाई देख, देखा जाए तो ये एक्स एक्सिस है हमारी, है ना, क्या ये हमारी एक्स एक्सिस है, इस पर जो भी चीज़ें हैं वो एक्स है। तो उन्होंने बोल दिया इस पूरी चीज़ को अगर मैं एक्स बोल दूँ, ध्यान से सुनना उन्होंने किस लेवल की बातें करी हैं, ये एक्स है तो ये जो छोटे छोटे मान लेते हैं कि इन्फानाइटली स्मॉल, उन, उनकी एक क्वांटिटी हुआ करती थी उस टाइम पे जो कि एक्चुअल में बकवास है, इन्फानाइटेसिमली स्मॉल क्वांटिटी, ये एक्चुअल में कोई कंसेप्ट हो ही नहीं सकता कि कोई भी चीज़ इन्फानाइटली स्मॉल हो ही नहीं सकती, जीरो से ज़्यादा छोटा थोड़ा हो जाएगा। और अगर वो जीरो की तरफ टेंड कर रहा है तो, तो वो टेंड कर रहा है ना, तो वो एक क्वांटिटी कैसे हो गई। हालांकि उन्होंने क्या बोल दिया कि एक बहुत छोटी सी क्वांटिटी को इमेजिन कर लो, और उन्होंने बोल दिया उस छोटी सी क्वांटिटी को हम एक नाम दे देते हैं जिसका नाम है dx, ठीक है, क्या बोला उन्होंने इसको dx। अभी ऐसी बस मान लो बस, ठीक है, ऐसी बस बच्चों को समझाया जा रहा है, कोई कंसेप्ट नहीं है ये, सिर्फ एक नोटेशन है, सजेस्टिव नोटेशन कहा जाता है इसको। सजेस्टिव नोटेशन यानी कि नोटेशन से पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाए। तो इन छोटे छोटे से इंटरवल्स को उन्होंने क्या बोला, dx बोला। तो उन्होंने बोला ये जो पूरा इंटरवल है इसको मैंने छोटे छोटे प्यारे प्यारे इंटरवल्स में बोल दिया, और इस एक छोटे से इंटरवल को मैं क्या बोल रहा हूँ, इन छोटे छोटे इंटरवल्स को dx बोल रहा हूँ। क्या बोल रहा हूँ, dx। तो रेक्टेंगल्स जो है उनकी विड्थ क्या हो गई, dx हो गई, और इनकी जो फंक्शनल वैल्यू होगी जो भी होगी, तो इस पॉइंट पे वो जो भी होगी वो एफ एक्स होगी, एफ एक्स से मिलेगी आपको, जो भी यहाँ पर एक्स होगा। तो उन्होंने बोला अगर हम एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो कोई भी जो रेक्टेंगल है उसका जो एरिया है उसके लिए हम एक बार तो फंक्शनल वैल्यू ले रहे हैं उस पॉइंट पर और उसको उसकी विड्थ से मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं। यही तो कर रहे हैं हम लोग एक्चुअल में देखा जाए तो, सही कह रहे हैं वो। तो और फिर उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, उसके बाद हम सिग्मा ले ले रहे हैं बेसिकली। सिग्मा मतलब कि हम sum कर दे रहे हैं, पर हम sum नहीं करेंगे क्योंकि sum तो हम गिनी चुनी चीज़ों के लिए कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो एक्चुअल कंसेप्ट है वो तो ये रहा, वो तो ये रहा, उसमें तो वो तो वो तो चीज़ ही अलग है जो हम कर रहे हैं एक्चुअल में। उनका जो पॉइंट था उन्होंने क्या बोला कि हम सिग्मा की जगह पे हम एक नया साइन बना देंगे जिसका नाम है वही जो उन्होंने स्टार्टिंग में बताया था, और उन्होंने इसको ऐसे लिख दिया एफ एक्स डी एक्स, और ये ऐसे sum का साइन बना दिया उन्होंने और बोल दिया ए से बी तक। Now this is what it is, ठीक है। इसको उन्होंने बोल दिया वही integral जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग से पढ़ा रहा हूँ, उन्होंने यही चीज़ को ऐसे लिख दिया लेबनीज ने इस तरीके से। तो अब ये जो dx है इसका क्या पॉइंट है, इसका कोई पॉइंट नहीं है, वही तो पॉइंट है सारा कि इसका कोई पॉइंट ही नहीं है। दिस इज पॉइंटलेस बुलशिट, ठीक है, ये पॉइंटलेस है, कोई नहीं है, बच्चों को समझाने के लिए है बस ये, ठीक है। तो चाहे तो तुम ए से बी में सिंपल एफ एक्स लिख दो या फिर तुम ऐसे लिखो ए से बी में एफ एक्स डी एक्स लिख दो, इन सब चीज़ों से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। क्यों? क्योंकि अगर आप न्यूटन का एक्चुअल टेक्स्ट उठा के देख लो ना, जो न्यूटन सर हैं आपके, वो तो इसी चीज़ को कैसे लिख सकते हैं, वो ऐसे लिखते थे, एफ एक्स के ऊपर डिब्बा बना दिया उन्होंने, और शायद उन्होंने बाद में इसको कॉपी करके उन्होंने नीचे ए और ऊपर बी लिख दिया था। तो यहाँ पे तो चीज़ ही अलग हो गई, ये तो डिब्बा ही आ गया यहाँ तो सीधे सीधे, यहाँ तो डी एक्स नाम की कोई चीज़ ही नहीं है इसके अंदर। तो, तो डी एक्स कुछ नहीं होता है। मैंने क्या बोला, बच्चों को समझाने के लिए उन्होंने ऐसा लिखा है। एक्चुअल में ये तीनों चीज़ें सिर्फ एक चीज़ के बराबर हैं। किसके बराबर हैं जल्दी से बोल दो, सिर्फ एक चीज़ के बराबर हैं। किसके? इसके। Limit n tends to infinity h sigma r equals to one से लेकर के एन तक, एफ के अंदर a plus r h, that is exactly what it is equals to, ठीक है। हमने एक तरीके से एक, एक, एक अप्रोक्सीमेशन लिया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये limit जो होता है ये बहुत अच्छे से ये चीज़ शो कर पाता है कि हमने पहले कंक्रीट एग्जाम्पल में हमने पहले ए और बी जो हमारे दो जो लाइन थी उनको हमने एन इक्वल डिवीजन में लिया है और फिर हमने उसको मल्टीप्लाई करा है, sum ऑफ रेक्टेंगल निकाला है, और फिर हमने बोल दिया है कि ये जो एन है वो इन्फिनिटी की तरफ टेंड कर रहा है। तो ओवरऑल ये जो चीज़ है, मतलब ऐसे मान लो जैसे ये मतलब, पर उनका यार कुछ भी कहो मतलब मज़ा आता था देख के। जो लेबनीज थे उनका पॉइंट था कि ये देखो कितना कांटेदार है। जैसे कि अगर मैं ऐसे बोलूँगा ये, ठीक है, ऐसे लिख दूँ तुम्हारे सामने, एक, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, एंड सो ऑन, राइट। अब इसी को मैं थोड़ा और बारीक कर दूँ, समझ रहे हो बात को, और बारीक करते जाओ करते जाओ, तो एक मस्त वाला धीरे धीरे अगर तुम और बारीक करते जाओगे तो एक मस्त रेक्टेंगल बन जाएगा। तो अगर इसको हम सिग्मा से शो कर सकते हैं, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच छः सात, सिंपल आप बोलोगे कि सिग्मा को वन से लेकर के सात तक रन कर दो और ट्राइंगल्स को वो रेक्टेंगल को जोड़ दो, एक ट्राइंगल जैसा चीज़ बन जाएगी। पर इंटीग्रेशन जो है, जिस, जिसको हम integral का जो साइन है, वो सिग्मा का एक तरीके से उन्होंने दूसरा रूप बनाया है, sum का दूसरा रूप, जिसमें हम मतलब ये जो सिग्मा है उनका मतलब ना लेबनीज के साथ खासियत क्या थी कि वो चीज़ों को एक साथ एक अलग अलग क्वांटिटी में घुसोड़ देते थे। जैसे हमने क्या बोला है, हम तो ये बोल रहे हैं कि limit n tends to infinity, हमारा एच अलग है, ठीक है, और हमारा जो फंक्शन है ए प्लस आर एच वो अलग है, और बीच में कहीं पे ये सिग्मा आ रहा है। चलो एच को भी अंदर ले जाते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
Sigma r equals to one से एन तक। तो उनका पॉइंट है, उन्होंने ये limit को प्री बिल्ट इन लिख दिया। जब उन्होंने बोला कि ये इसके बराबर है, किसके बराबर है? इसके। F x d x a से बी तो उन्होंने ये बोला है कि ये जो सिग्मा है, वो इसमें ट्रांसफॉर्म हो गया। ठीक है? ये जो F A plus R H है, ये एफ़ एक्स में ट्रांसफॉर्म हो गया और ये जो एच है, ये आपका डी एक्स में ट्रांसफॉर्म हो गया। क्या बोला उन्होंने? ट्रांसफॉर्म हो गया। पर क्या तुम एक्चुअल में समझ पा रहे हो कि एक्चुअल में इसका मतलब क्या है? ठीक है? कि एक्चुअल में ये पूरी बुलशिट है, कुछ नहीं है। ये ये एक्चुअल में इसका कोई मतलब नहीं है, कोई ट्रांसफॉर्मेशन रियलिटी में कुछ नहीं हुआ है। ठीक है ना? रियलिटी में जो मैंने तुम्हें समझाया वो परम सत्य है। दैट इज़ दिस ये जो है, ये सिर्फ़ एक सजेस्टिव नोटेशन है। मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ बच्चों की तरह, जिससे कि तुम आगे जाके कंफ्यूज ना हो जाए, कहीं कहीं तुम फालतू में dx के अंदर कोई मतलब बताने बैठ जाओ। जो हमारे इंडिया के टीचर हैं in fact why only India अगर तुम थॉमस calculus या इस टाइप की बुक्स खोल लोगे तो उन सब में बोला जाएगा dx जो है ना, वो डिफरेंशियल एलिमेंट होता है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। एक चीज़ आगे जाके पढ़ाई जाएगी एओडी के अंदर, जिसको बोला जाता है डिफरेंशियल या फिर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जिसमें एक्चुअल में हम लोग dx और dy का कुछ मतलब निकाल पाते हैं। हम एक नई क्वांटिटी बनाते हैं जिसका नाम होता है dx और dy ठीक है? पर तुम्हें बाद में जाके समझ में आएगा वो कितनी बकवास चीज़ है, ठीक है? इस वाले dx का और इस वाले dx का कोई लेना देना नहीं है, ये तो बस ऐसे ही एक बच्चों को समझाने के लिए बना दिया गया तो उससे कंफ्यूज ना करो प्लीज़ ठीक है? dx का यहाँ पे कोई भी मतलब नहीं है, आप चाहें तो dx को हटा सकते हैं। इनफैक्ट मैंने अपने पूरे लेक्चर में यही समझाया है। अब क्योंकि हम बुक्स को तो जानते ही हैं, बुक्स के लिए ही हमें पढ़ना पड़ रहा है तो इसलिए जितने भी हमारे फॉर्मूले हैं वो हम dx के फॉर्मेट में ही लिखेंगे, ठीक है? तो वो तो मेन फॉर्मूला हो गया। दूसरा जो ये वाला फॉर्मूला था कि ए से ए तक अगर आप जा रहे हो तो इसका आंसर ज़ीरो आता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर dx नहीं लगा हुआ है तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। अच्छा फिर अगर ऐसे दे दिया ए से b f x d x, now this is equals to b से a f x d x, ठीक है, माइनस तीसरी चीज़ हमने पढ़ी थी वो मैं एक ही बार में लिख देता हूँ, अब तो समझ में आ गया होगा। ए से बी में अगर आपके सामने f x plus minus g x है, इनफैक्ट इसको मल्टीप्लाई भी कर देता हूँ सी वन से और सी टू से, ठीक है, तो ये इक्विवेलेंट है इसके C one, okay wait a second, यहाँ पे मैंने वो डी एक्स नहीं लगाया तो तुम्हारा जो बुक वाला जो एक तरीका होता है लिखने का वो नहीं लिख पाऊँगा मैं, तो डी एक्स मैं लगा दे रहा हूँ जान पूछ के एक अपनी तरफ से बात को complete करने के लिए। सो ए से बी तक C one f x plus minus C two g x, तो ये तो हमारा पूरा फंक्शन हो गया जिसको हमने क्यू एक्स बोला था, और यहाँ पे आपका ये डी एक्स आ गया, ठीक है, इक्वल्स टू ये बराबर है इसके C one f x C two g x plus minus, चलो डी एक्स भी लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, डी एक्स का कोई मतलब तो है नहीं, बस बुकों में शो करने के लिए लगा दिया, दैट्स इट, सही है। So that's the entire idea, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ कि मल्टीप्लिकेशन के लिए ऐसा कोई रूल नहीं है, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए ऐसा कोई रूल भी नहीं है। फोर्थ एक रूल जो मैंने तुम्हें बताया था वो क्या था, वो ये था कि ए से बी में अगर एफ एक्स दे रखा है, ठीक है, चलो डी एक्स भी लगा देते हैं, तो हम इसको तोड़ सकते हैं कि ए से C f x d x ठीक है, प्लस में सी से B f x d x. ठीक है जी, परफेक्ट। अच्छा, एक और चीज़ है जिसके लिए कुछ लोग अगर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि जो जैसा कि मैंने बोला कि ये जो dx है इसका कोई मतलब नहीं है, तो आगे जाके ना एक अभी मैं एपिसोड लूँगा अभी, इसमें सब्सटीट्यूशन टेक्निक पढ़ते हैं कई लोग। तो कई लोग क्या होता है, जो लोग क्या कहते हैं इंटीग्रल्स या तो पहले ही पढ़ चुके हैं, मतलब किसी और टीचर से पढ़ चुके हैं या किसी बुक से पढ़ के बैठे हुए हैं, या फिर क्या कहते हैं मे बी शायद फिजिक्स में तो इतना नहीं आता फिर भी, तो उनको एक टेक्निक पढ़ाई जाती है सब्सटीट्यूशन टेक्निक। और उसमें आप कोई भी बुक खोलोगे ना, उसमें वो dx के अंदर अचानक से जान डाल देता है। वो कहता है dx कुछ है, कि dx तो कुछ होता है, कि dx में कुछ है, कि dx जो है उसमें हमने जो है कि हमने सब्सटीट्यूशन कर दिया, इसको t मान लिया और फलाना ढिमका करते रहते हैं। तो वो जो करते हैं वो ट्रिक है, एक्चुअली ट्रिक ट्रिक वो ट्रिक है, वो शॉर्टकट है, वो मैं भी कराऊंगा, टेंशन मत लो, वो कुछ भी नहीं छूटेगा तुम्हारा। पर कंसेप्चुअली अपने को फंडामेंटली क्लियर होना चाहिए कि अगर यहाँ पर ये dx नहीं लगा हुआ है तब भी सारी चीज़ें वर्क कर रही हैं। क्योंकि अगर तुम सब्सटीट्यूशन टेक्निक का एक्चुअल प्रूफ देखोगे ना तो उसमें कोई ज़रूरत ही नहीं है इस dx की, वो सिर्फ इतनी चीज़ से प्रूव हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप याद रखें कि इस dx की कोई औकात नहीं है, इस dx का कोई मतलब नहीं है, ये उतनी ही झूठी है जितनी की जितनी की अगर मैं बोलता हूँ कि एक्स स्क्वायर का derivative बताओ तो इसका आंसर क्या आता है, टू एक्स आता है ना। इसमें मैंने कहीं पर भी ये लिखा कि d x square by d x अगर आप लिखेंगे तभी आंसर टू एक्स आएगा, ऐसा तो कुछ भी नहीं है कि dx जो है ये कुछ इसका कोई लेना देना है, है ना। ये जो d y by d x होता है इसमें कोई ये डी वाई और dx अलग अलग थोड़ा होते हैं, है ना। ये तो एक रेशियो होता है ना, डी बाई डी एक्स जो होता है ये कोई रेशियो थोड़ा होता है, ये आपका एक ऑपरेटर होता है पूरा। डी बाई डी एक्स जो होता है ये एक चीज़ पे लग जाता है। हालांकि मुझे कोई नोटेशन बिल्कुल पसंद नहीं है लेबनीज़ की, बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है? क्योंकि ये कंफ्यूज करता है बच्चों को, बच्चों को एक्चुअल में लगता है कि ये रेशियो है, इसलिए मैं हमेशा ये वाली नोटेशन यूज़ करता हूँ क्योंकि इसमें कोई भी वो नहीं है। जैसे अगर मुझे फंक्शन यूज़ करना होगा तो मैं बोलूँगा एफ डैश एक्स, ठीक है, और ये थोड़ा क्लासी भी लगता है, पता नहीं अच्छा लगता है देखने में, f double dash x, f dash x, ये सब अच्छा लगता है, ठीक है। डी वाई डी एक्स बच्चे वाला लगता है। एनीवेज, तो समझ में आ गया होगा, ठीक है, I guess. Okay, so that's the complete thing of today. तो अब क्या करना है तो मैंने बता ही दिया है, अगले लेक्चर में वही वही डिस्टेंस और वेलोसिटी देखेंगे, और उसके अगले लेक्चर में एक अलग ही मेथड निकालेंगे जिसको बोलेंगे फंडामेंटल थ्योरम ऑफ calculus, जिससे कि पहली बार फंक्शन और डिफरेंशिएशन एक साथ हाथ मिलाएंगे। मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ उस वाले लेक्चर के लिए, ठीक है। तो उसमें मिलते हैं और बाकी अगले वीडियो में इसका इंट्यूशन देखेंगे फिजिकल दुनिया में कैसे इसको अप्लाई करना है। Thank you.